नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे CHSL 2022 प्री में जितने भी अच्छे सवाल पूछे गए थे उनका सोल्यूशन। ठीक है, ये क्विक रिवीजन होगा आपके पेपर से पहले, और जितने भी अच्छे सवाल पूछे गए आप उनको फटाफट देख लीजिए और आशा है कि इसी तरीके के आपको सवाल मिलेंगे। चलो फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। उससे पहले टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उसकी सोल्यूशन पीडीएफ और प्रिंटेबल पीडीएफ आपको दोनों मिल जाएंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अब देखो, कह रहा है उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी प्रत्येक भुजा तेरह और पंद्रह चौदह। हमेशा देखो इसको नोट कर लेना कहीं भी, तेरह चौदह पंद्रह। ठीक है, एक तो बिल्कुल सीक्वेंस से है और इनका एरिया होता है चौरासी, ये लर्न कर लो। ठीक है, इसके अलावा हीरोज फार्मूला सिंपल सा आप लगाएंगे, आपका फार्मूला आ जाएगा। आपको पता है कि under root S S minus का ए, एस माइनस का बी और ये हो जाएगा एस माइनस का सी। ये क्या हो गया, एरिया हो गया। जहां पर एस क्या हो जाएगा, तीनों भुजाओं का परिमाप का आधा। ठीक है, तो आप इससे कर सकते हैं, लेकिन आप इसको नोट कर लीजिए, ये बहुत आता भी है और ऐसे ही आसानी से देखो सीधा सीधा नंबर दे के जाएगा। अगला सवाल, दो वृत्तों की त्रिज्याएं 12 सेंटीमीटर 5 सेंटीमीटर हैं, उनके केंद्रों के बीच की दूरी 25 सेंटीमीटर है। प्रत्यक्ष आम स्पर्श रेखा की लंबाई ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब देखो सिंपल सी बात, यहाँ पर एक चीज है, आपको ऐसा नहीं है कि सारे हार्ड सवाल ही मिलेंगे, अच्छे सवाल मिलेंगे जो आपको लगता, मतलब ऐसा भी है कि पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो हार्ड तो कुछ पूछा नहीं जाता है, तो अच्छे ही सवाल हो सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखो दो वृत्तों की त्रिज्याएं बारह और पांच है, उनके केंद्र के बीच की दूरी पच्चीस सेंटीमीटर है। अब यहाँ से सिंपल सी बात देखो, बारह और पांच सत्रह होता है, लेकिन यहाँ पर कितनी दी गई है, पच्चीस दी गई है। तो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट यानी कि उनके बीच की दूरी कितनी हो गई, पच्चीस हो गई। यहाँ से वो उतर के आई होगी स्पर्श रेखा, इधर कर दो, बारह से पांच किया सात, सात चौबीस पच्चीस आंसर। तो आपको इस तरीके से याद रखना है। रीजन क्या है इसके पीछे, जैसे मान लो इस तरीके से वृत्त बना, फार्मूला याद करने की जरूरत नहीं, कितने फार्मूले आप याद करोगे। इनके केंद्रों के बीच की दूरी दे दी थी आपको पच्चीस, इसकी दे दी थी बारह भुजा, या तो ये बड़ा है तो इसकी बारह ले लो, ठीक है, रेडियस, और इसकी ले लो पांच। ये स्पर्श रेखा थी, इसको जैसे ही नीचे लाए तो स्पर्श रेखा ये यहाँ पर आ गई, ठीक है, ये भी नाइन्टी बनाएगी। अब बारह से पांच घटाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो ट्रिपलेट से सात चौबीस पच्चीस हो जाएगा, तो ये कितनी होगी, चौबीस हो गई। आपको फार्मूले याद नहीं रखने, ये कॉन्सेप्ट दिमाग में रखो कि डायरेक्ट आएगी, रेडियस का डिफरेंस करना पड़ेगा। जैसे पच्चीस दे दी थी उसकी दूरी और फिर डिफरेंस किया तो सात आ गया, सात चौबीस पच्चीस आपका ट्रिपलेट बनेगा। नहीं बनेगा ट्रिपलेट तो आपको पता ही है पाइथागोरियन ट्रिपलेट कैसे निकालते हैं। आपने थर्टी डिग्री रखा तो यहाँ पर देखना कहीं कहीं पे कुछ मिल तो नहीं रहा, इस पे क्या बन जाएगा, वन अपॉन रूट थ्री का थ्री हो जाएगा। यहाँ पर हमने देखा तो कॉस स्क्वायर तीस, देखो ये बाद में निकालो चाहे पहले निकाल लो, बात वही बननी है। ठीक है, आपको बाद में भी सेटिस्फाइड करना है, पहले भी करना पड़ेगा। तो इस हिसाब से हम ऑप्शन पहले देख लेते हैं, ऐसा ना हो कि ऑप्शन ही मैच कर रहे हो। तो यहाँ पर कॉस तीस की वैल्यू तीन बटे चार हो जाएगी।
इधर करेंगे ये अपोजिट होता है, चार बटे तीन हो गई। यहाँ पर करेंगे तीस का मान यानी कि कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा। समझ गए, कुछ तो मैच नहीं कर रहा है तो हम इस पर काम कर सकते थे, यानी कि सेक स्क्वायर, सेक का मान हमने चार बटे तीन अभी रखा है, वन प्लस का कॉस स्क्वायर, कॉस का अभी मान रखा है, नीचे ऑप्शन से हमने देख लिया है, इनटू में वन प्लस का साइन स्क्वायर तीस, साइन स्क्वायर तीस का मतलब क्या हो गया, एक बटे चार हो गया, फिर वन प्लस का कॉस का मान अभी रखा है, तो यहाँ पर सात ऊपर हो गया, नीचे तीन हो गया, फिर सात आ गया, बटे में चार आ गया, इंटू में पांच बटे चार आ गया, नीचे में पांच हो गया, तो ये पांच से पांच कैंसिल आउट, सात से सात कैंसिल आउट, चार ऊपर पहुंच जाएगा, चार बटे तीन इंटू में चार आ जाएगा, एक बटे चार आ जाएगा, सॉरी, चार से चार कैंसिल आउट, एक बटे तीन हो गया। अब आंसर हमारा ये आ गया। तो इस तरीके से वैल्यू पुटिंग हो गई। और फिर एक ऐसे होता है जैसे ट्रेंगल मान के भी कर लेते हैं, तीन चार पाँच, तो इससे क्या होता है चीजें कि बनती इसी तरीके पे जाके आप ट्रेंगल मान मान लिया आपने भुजाएं, फिर इसमें पुट करेंगे, उसके बाद सारे ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे, बात वही बनेगी। चलो अब इसका बेसिक भी देख लेते हैं, ठीक है। एक तो तरीका ये हो गया, अब दूसरा देखना, वन प्लस का सेक स्क्वायर ए और कॉस स्क्वायर ए का opposite one upon sec square A, तो यहाँ लिख सकते हैं सेक स्क्वायर ए प्लस का वन हो गया, अपॉन में हो गया सेक स्क्वायर ए। अब इसी तरीके से इधर भी लिखेंगे तो वन प्लस का साइन स्क्वायर ए अपॉन में क्या हो जाएगा, कोसेक स्क्वायर ए का opposite one upon sine square A, LCM ले लेंगे तो साइन स्क्वायर ए प्लस का वन अपॉन में साइन स्क्वायर ए हो गया, ठीक है। तो ये इससे कैंसिल आउट हो गया, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा और सेक स्क्वायर ए पहुंच जाएगा ऊपर, सेक स्क्वायर ए ऊपर पहुंच गया और इन टू में हो गया साइन स्क्वायर ए। अब इसको क्या लिख सकते हैं, इसका अपोजिट क्या हो गया, कॉस स्क्वायर ए, यानी कि हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर ए अपॉन में कॉस स्क्वायर ए बराबर में क्या हो गया, टेन स्क्वायर, ठीक है। चलो फिर अगला सवाल करते हैं। जीवा एक्स वाई द्वारा एक वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण 180 डिग्री है, यदि जीवा की लंबाई 36 है तो वृत्त की त्रिज्या, ये 100% पूछा जा सकता है सवाल, ये चीज ध्यान रखना। तो सिंपल सी बात देखो, ये यहाँ पर 180 डिग्री का कोण ऐसे ही तो बनेगा, तो जो जीवा है वही आपकी क्या करेगी, व्यास का काम करेगी। तो आपका आंसर आ गया क्या, 18, क्योंकि जीवा का आधा क्या हो जाएगी, रेडियस। अब इसमें देख लो, आप वैल्यू पुटिंग से लगाना चाहते हो, वैल्यू पुटिंग आप बनाते रहना, मैं बेसिक से बताता हूँ, ठीक है, क्योंकि वैल्यू पुटिंग मुझे नहीं लगता कि इसमें सक्सेस होगी ज़्यादा। कहाँ तक सोचोगे और कितना सोच लोगे, और आपको भी पता है एग्जाम में आप कितना सोचते हो, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग करेंगे कि जिस तरीके से पेपर में किया जा सकता है, बस टाइम बच जाए वहां पर, और पूरे हंड्रेड परसेंट के चक्कर में क्या करते हैं हम लोग पेपर गलत कर लेते हैं। देखो वन वन प्लस का एक्स स्क्वायर ये यहाँ से कट जाएगा। अब इसको एक तरीके से और लिख सकते थे, वन माइनस का एक्स और वन प्लस का एक्स लिख सकते थे, तो इससे भी तो कुछ फायदा मिलेगा हमें। यहाँ से भी देख लेते हैं क्या क्या हमारा कट रहा है, तो ये one minus x one minus x चला गया। अब यहाँ पर देखना, ये इसको जब हम काटेंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ पर देखो बचा क्या क्या है, ऊपर में x बचा, नीचे में वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर बचा। अगला सवाल, एक कार की समान गति से 60 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि कार की गति इतनी बढ़ा दी जाती है तो समान दूरी तय करने में दो घंटे कम लगते हैं। कार की मूल गति क्या होगी? देखो ये बढ़ा दे और घटा देने वाले हमेशा ऑप्शन पकड़ो, ठीक है, ऐसा ऑप्शन पकड़ो कि 60 में भाग चला जाए। तो तुम्हारे पास क्या ऑप्शन हो गए, तो एक दो तीन, पंद्रह से करते तो पंद्रह चौकू साठ हो गया। यहाँ पर कितने लग रहे, चार घंटे। अब आठ बढ़ा दी जाती है तो पंद्रह में आठ बढ़ा दिया तो तेईस हो गए, तेईस से साठ में भाग कर पाओगे? भाग तो नहीं कर पाओगे ना, फ्रैक्शन में हमारा मान भी नहीं आ रहा क्योंकि दो घंटे कम लगने चाहिए। तो पहला तो चला गया, दूसरे में करते तो बारह पंजे साठ, पांच घंटे, और बारह आठ बीस, और साठ बटे बीस कर देते तो बीस तिया साठ। देखो कितना अंतर आ रहा, दो सेटिस्फाइड हो गया आंसर। अगला सवाल, P का 20 परसेंट क्यू के 40 परसेंट में जोड़ा जाता है तो परिणाम Q का 80 परसेंट आता है। देखो P का 20 परसेंट, आप परसेंटेज लिखने की जरूरत नहीं है, आपको भी पता ही है, आप लिख के देखना उससे क्यों जरूरत नहीं है, क्योंकि आप लिखने जाओगे तब आपको चीजें समझ में आएंगी। तो बीस दूनी चालीस, बीस चौकू अस्सी, क्योंकि परसेंटेज दोनों तरफ से कट जाएगा इसलिए लिखने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे चार से दो गया, दो क्यू हो गया, यानी कि पी अपॉन क्यू कितना हो गया, दो बटे एक हो गया। पी क्यू का कितना परसेंट है, पी क्यू का भाई देखो अब यहाँ से कितना परसेंट हो सकता है, दो सौ परसेंट हो सकता है, दो बटे एक गुणे में सौ कर दो आंसर। अगला सवाल, अब इसमें देखो ये भी सवाल उसी तरीके से आप चाहें तो ये वाला ट्रायंगल रख सकते हैं, ठीक है, तीन चार पाँच, चाहे आप कोई वैल्यू पुटिंग मान के कर सकते हैं, चाहे तो आप बेसिक से कर सकते हैं, मेरे हिसाब से बेसिक ज्यादा अच्छा होगा। तो देखो साइन ए माइनस का साइन ए, अपॉन में यहाँ कर दो कॉस ए, अपॉन में कर दिया साइन ए कॉस ए, और फिर माइ प्लस का हो गया यहाँ पर साइन ए। यानी कि जब हम साइन ए कॉमन ले लेंगे ऊपर से, साइन ए हमने ले लिया कॉमन, ठीक है, तो क्या हो गया वन माइनस का कॉस ए, और यहाँ से भी साइन ए हमने कॉमन ले लिया तो क्या हो गया वन प्लस का कॉस ए हो गया। तो ये sine A sine A cancel out हो गया, लेकिन यहाँ से आंसर नहीं मिला, हमें सेक में जाना पड़ेगा, यानी कि हमें इसको चेंज करना पड़ेगा। तो चेंज करेंगे, यानी कि वन माइनस का यहाँ पर लिख सकते हैं सेक ए और फिर वन प्लस का वन अपॉन सेक ए। तो जैसे ही एलसीएम लिया तो सेक नीचे वाले तो कट जाएंगे और ये आ जाएगा माइनस का वन, ये आ जाएगा सेक ए प्लस का। अगला सवाल, अब यहाँ पर देखो सौ पदों का मान। अब सिंपल सी इस सीरीज को ब्रेक करने की कोशिश किया करो। जैसे ही हमने यहाँ से किया ये माइनस का वन, यहाँ से किया ये माइनस का वन, यहाँ से किया ये माइनस का वन, यानी कि पद कितने रह गए होंगे, पचास पद रह गए होंगे, यानी कि इनको सबको जोड़ते चले जाओगे तो माइनस का पचास दे देगा, बात खत्म हुई। अगला सवाल, एक कार 24 मिनट में 40 किलोमीटर की दूरी से तय करती है, यदि इसकी गति को 40 किलोमीटर प्रति घंटा कम कर दिया जाता है तो समान दूरी तय करने में उसे कितना समय लगेगा।
तो देखो सबसे पहले स्पीड निकालते हैं, तो 40 बटे चौबीस और ये 60 का गुणा घंटे में बना लिया, बारह दूनी चौबीस, बारह पंजे साठ हो गया, तो यानी कि बीस पंजे सौ आ गया। अब 140 स्पीड कम कर दी तो स्पीड 100 और 60 हो गई, तो 20 तिया 60, 20 पंजे 100 हो गया। अब ये तो स्पीड का रेशियो, टाइम में रेशियो 3 और 5 का हो गया, यानी कि यहाँ पर 24 मिनट लग रहे थे तो 8 गुना हो रहा था, 8 पंजे 40 मिनट आंसर। अगला सवाल, एक वृत्त की परिधि इतनी है, तो देखो सबसे पहले ये याद कर लो, ठीक है, 44 हो गया और एक सौ चौवन हो गया, अगर 16 होगी यहाँ पर 14 होगी तो ये हो जाएगा 88, ये हो जाएगा 616, ठीक है। तो ये याद कर लो, आपको करना ही पड़ेगा। तो देखो यहाँ पर अगर परिधि इतनी है तो रेडियस कितनी होगी, 14 हो गई। अब कह रहा था एक्स वाई परिधि पर 90 डिग्री का कोण बनाती है, यानी कि परिधि पर। अब आपको एक चीज और पता है, जीवा यही होगी आपकी, क्योंकि अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, ये सभी ने पढ़ा होगा। तो ये यहाँ पर 180 बनाएगी, यानी कि ये जो जीवा है वही व्यास का काम करेगी। समझ गए बात को कि नहीं? यानी कि इसकी रेडियस 14 थी तो पूरी जीवा की लंबाई 28 हो जाएगी। अगला सवाल, अब ये देखो ये सवाल आते हैं, इनको आपको थोड़ा सा दिमाग में ओरल कैलकुलेशन करो। जैसे 47 आया, आपको पता है कि हमें उनचास स्क्वायर पता है 47 के आसपास, तो हमने क्या किया, 2 जोड़ दिया, यानी कि ये 7 का बन गया। अब 7 के आसपास किसका स्क्वायर, 9 का पता, तो ये कितना बन गया, 3 बन गया। अब क्यूब वाले पे जाना तो तीन त्रिका नौ तीन सत्ताईस और माइनस का तीन दूनी छह, यानी कि आंसर आ गया कितना, सॉरी तीन त्रिका नौ, तो आंसर आ जाएगा 18। नहीं समझ में आई? देखो ये से ये ओरल ही करने पड़ेंगे आपको सवाल, क्योंकि ये ओरल किए जाते हैं। दोनों तरफ 2 जोड़ा तो यहाँ से क्या निकल के आया, x square plus one upon x square बराबर आपका 7 आ गया। फिर से दोनों तरफ 2 जोड़ दिया तो ये आ गया x plus one upon x बराबर 3। अब जब ये पता लग गया तो आपको ये भी पता है x cube plus one upon x cube बराबर क्या होगा, ए क्यू माइनस का 3 है, और ए क्या है, ए हमारा 3 है, यानी कि 3 की पावर 3 27 हो गया और 3 त्रिका 9 हो गया, आंसर आ गया 18। अगला सवाल, समाज के एक 20 सदस्यों की औसत आयु इतनी है और 30 नए सदस्यों को जोड़ने पर औसत आयु इतने वर्ष हो जाती है, नए शामिल हुए सदस्यों की औसत आयु कितनी है? अब देखो सवाल हमारा ये बन गया कि 150 लोगों का एवरेज 58 पॉइंट, 120 लोगों का एवरेज 62 पॉइंट। अब एक चीज बताओ, जो नए लोग आए हैं, जैसे पहले एवरेज ये था उनका ये हो गया, यानी कि वो 62.5 से तो कम लेके आए, तभी तो एवरेज कम हो रहा है, नहीं तो कम ही नहीं होता। अब कम कितना हो रहा है, 5 से 2 गया 3 हो गया, ठीक है, और 12 से 8 गया 4 हो गया, और 5 से 5 जाएगा इतना। अब कितने लोगों में, 150 लोगों में कम हो रहा है, यानी कि अब हम देखते तो 0 से पॉइंट से तो 0 चला गया, और 15 तिया 45 हासिल लगा 4, 15 चौकू 60 और 4 64, इतना कम हो रहा है, यानी कि माइनस सिक्स फोर फाइव करना पड़ेगा, लेकिन हमें एक लोगों का निकालना पड़ेगा तब हमारा काम चलेगा। 5 छक्के 30 हो गया, 5 एकम 5 एक बच गया, 5 दूनी 10, 5 ने 45 हो गया।
यहाँ से करेंगे छः दूनी बारह हो गया, छः एकम छः हो गया, छः पंजे तीस। अब घटा देंगे जीरो, दो से एक गया एक, छः से दो गया चार, यानी कि आंसर आ गया इकतालीस, जो कि तीस लोगों का एवरेज था। अगला सवाल, एक व्यक्ति 80 रुपए प्रति पेन की दर से 80 पेन खरीदे, वह 20 परसेंट की हानि पर 40 पेन बेचता है। यदि सभी पेनों को मिलाकर 20 परसेंट का लाभ अर्जित किया जाता है तो शेष पेनों पर लाभ परसेंटेज बताइए। तो हमें देखो परसेंटेज बताना, 20 परसेंट की हानि पर बेचे गए, ठीक है, ये 40 पेन थे, और कह रहा था शेष पेनों को, यानी कि वो भी कितने बचे हैं, 40 ही बचे हैं, इनको कितने पर बेचा जाए कि ऑल ओवर हमें 20 परसेंट का लाभ हो जाए। यहाँ पर डिफरेंस कितना आया, 40 आया, और इनमें कितना रेशियो हो गया, एक रेशियो एक, यानी कि एक बराबर चालीस है तो इसको भी एक बराबर चालीस आएगा। अब ये वाला एवरेज से कम है तो ये ज्यादा होगा, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा चालीस प्लस का बीस, यानी कि साठ। अगला सवाल, अब ये संख्या ग्यारह से विभाज्य है। अब ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है, इस टाइप का तो पूछा जा सकता है, एसएससी जैसा कि ज्यादा पूछ रही है। तो बारह प्लस का बी हो गया और डिफरेंस में आ जाएगा आपका टू प्लस का ए, ठीक है। अब यहाँ पर हमें मान रखना पड़ेगा, लेकिन एक चीज ऑप्शन से हमें पता लग रही है कि बी हमारा कम से कम बड़ा है, तो यहाँ पर ऐसा तो कुछ बोला नहीं कौन सा क्या हो सकता है, तो यहाँ पर ए रख दो, ए की जगह जीरो रख दो, यानी कि तेरह माइनस का दो करेंगे तो ग्यारह, यही तो डिफरेंस चाहिए था, तो आंसर आ गया क्या, वन आ जाएगा, क्योंकि बी की जगह हम क्या रखेंगे वन, माइनस का जीरो, आंसर आ गया वन। छह लड़कियों की एक कक्षा की औसत आयु एक्स वर्ष है, एक्स माइनस दो, एक्स प्लस चार और इतने आयु वाली चार नई लड़कियां कक्षा में शामिल होती हैं। कक्षा की नई औसत आयु क्या है? देखो छह का कितना था, एक्स था। अब जो एक्स माइनस दो वाली आई है तो वो माइनस दो कम लेके आई है, प्लस चार वाली प्लस चार ज्यादा लेके आई, प्लस आठ ज्यादा लेके आई, प्लस दस ज्यादा लेके आई, यानी कि अब टोटल लोग जितने हो गए, पहले तो यहाँ से देख लो गड़बड़ी कितनी हुई, आठ चार बारह, बारह दस बाईस, बाईस से दो हटा देंगे यानी कि बीस प्लस का आया, यानी कि एवरेज है वो तो बढ़ेगा और बीस बढ़ेगा, और एक लोगों में कितना बढ़ेगा, छह ये हो गए, चार ये, दस कर दो, डिवाइड दस दूनी बीस, यानी कि एक्स प्लस का दो। ठीक है, थोड़ा सा फास्ट चलें क्योंकि ये रिवीजन क्लास है ना कि आपकी बेसिक से, या वैसे भी मैं फास्ट ही चलता हूँ। रीजन क्या है, प्रीवियस ईयर हमेशा आप फास्ट किया करो, तो आपको अगर बेसिक से पढ़ना है तो कोर्स बहुत सारे हैं और आपने पढ़े भी होंगे। एक निश्चित राशि का एक बटे दो भाग बीस परसेंट ब्याज दर पर उधार दिया जाता है। शेष राशि का दो बटे पांच भाग पच्चीस परसेंट ब्याज पर उधार दिया जाता है। शेष राशि दस परसेंट ब्याज दर पर उधार दी जाती है। यदि दो वर्ष के लिए कुल राशि पर प्राप्त साधारण ब्याज इतना है तो राशि ज्ञात कीजिए। तो एक बटे दो था और दो बटे पांच, हमने मान ली टोटल की दस राशि थी। एक बटे दो भाग का मतलब पांच भाग हो गया, पांच भाग बीस परसेंट पे दिया गया, ठीक है। फिर शेष राशि का यानी कि 10 से 5 चला गया तो 5 बचा, 5 का दो बटे पाँच यानी कि दो भाग को दिया गया 25% को। फिर जो शेष बचा है उसको 10%, तो देखो 5 2 7 और बचा कितना है 3, इसको 10%, ठीक है। अब यहाँ से अगर हम ब्याज निकालते तो देखो 100% या तो देखो कॉमन ले लो, डायरेक्ट गुणा करके कर लो, या तो 20 पंजे 100, 25 दूनी 50, 10 तिया 30, तो यहाँ पर 100, 150 और 30। अब देखो ये सारा हमने कैलकुलेट किया एक साल पर, ठीक है। तो ब्याज हम एक साल पर ले लेते हैं, तो यहाँ से करेंगे तो 180 ब्याज आ जाएगा, यानी कि 180 बराबर 180 हो गया, तो 10 बराबर कितना हो जाएगा 10। अब ये 10 आया, लेकिन आपको आंसर लगा देना चाहिए था आंख बंद करके। रीजन क्या है, जब आप यहाँ पर अगर लगाते तो एक पाँच गुड़े बीस गुड़े टाइम एक साल का बटे सौ करते तो ये 100 कहाँ चला गया, ये ऊपर मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या हो गया 1000 हो गया। ये सब चीजें देखो दिमाग में कैलकुलेशन भी करनी पड़ती है, ऐसा नहीं है तभी चीजें आसान बनेगी। जीवा एबी द्वारा वृत्त की परिधि पर बनाया गया कोण 90 डिग्री है, परिधि पर बनाया गया, समझ गए, यानी कि केंद्र पर कितना बनाया जाएगा 180, बात खत्म हो गई। ए बी तुम्हारा व्यास है, वृत्त की त्रिज्या, अब ये नहीं करवाया जाएगा, ये पूछा जा सकता है, इस पे बहुत सवाल पूछे गए हैं। अब ये तो बिल्कुल आसान सवाल हो गया, इसको हम क्या लिख सकते थे, के प्लस वन अपॉन के बराबर माइनस का दो हो गया, ठीक है। तो के बराबर हम क्या पुट कर सकते हैं, माइनस का वन, यहाँ पर पुट कर दो, पावर का ध्यान रखना, पावर ऑड है तो बस माइनस का वन देगा, फिर ऑड है फिर माइनस का वन देगा, आंसर हो गया माइनस का दो। अगला सवाल, दो समान वृत्त एक दूसरे को बाह्य रूप से बिंदु जेड पर स्पर्श करते हैं। एक्स वाई एक सीधी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा है जो क्रमशः एक्स और वाई को वृत्तों पर स्पर्श करती है। एक्स वाई, तो देखो इसकी जगह थोड़ा इसमें चेंज करना पड़ेगा, पूछा गया है वो थोड़ा सा गलत लिख गया। यहाँ पर क्या है, ये एक आपकी स्पर्श रेखा है, ठीक है, ये यहाँ पर जेड पर मिल रहे थे ये, तो ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया। हमसे पूछा जाएगा एक्स जेड और वाई का मान क्या होगा, तो 90 डिग्री होगा। रीजन क्या है, ये यहाँ पर इसको मिला दिया, ये तो बराबर हो गई तीनों, तो ये वाली प्रॉपर्टी बनती कौन सी है, जैसे ये सर्किल ले लिया हमने, यहाँ से इसको ले लो, इसको ले लो और इसको ले लो और इसको ले लो, ठीक है। तो ये देखो ये वाली तीनों भुजाएं बराबर हो गई, तो ये क्या होता है, अर्धवृत्त में ना कोण समकोण होता है, तो यही वाली प्रॉपर्टी यहाँ सेम टू सेम लग जाती है, तो 90 डिग्री आंसर। अगला सवाल, एक कार निर्धारित समय से 60 मिनट पहले चलती है, लेकिन 280 किलोमीटर दूर अपने गंतव्य तक समय पर पहुंचने के लिए उसे अपनी सामान्य गति 14 किलोमीटर प्रति घंटा कम करनी पड़ती है। कार की सामान्य गति क्या होगी? तो थोड़ी देर पहले इस टाइप का कराया था हमने, आपको बताया था, आप ऑप्शन कीजिए ऐसे सवालों को, क्योंकि लगता है वैसे टाइम। अब यहाँ पर डिस्टेंस थी 280 किलोमीटर, अब कोई भी स्पीड देख लो जो ऑप्शन में हो और 280 को पूरा पूरा काट दे, हमें तो केवल 70 दिखी, तो यहाँ से किया तो ये कितना लग गया, चार घंटे लग गए। अब 14 किलोमीटर प्रति घंटा कम कर दी तो 70 से कम कर देंगे 14, यानी कि 70 से 14, 70 से 10 गया तो 60 हो गया, छप्पन बच गया, यानी कि 280 बटे छप्पन हो गया। तो सात चौक अट्ठाईस और सात अट्ठे छप्पन, तो आठ पन्ने चालीस, पांच घंटे आ गए। तो यहाँ पर देखो कितना फर्क पड़ा, एक घंटे का। और क्वेश्चन कितना कह रहा था, साठ मिनट, साठ मिनट का भी मतलब क्या होता है, एक घंटा। अगला सवाल, राम एक घड़ी को 25% के लाभ पर और दूसरी को 10% की हानि पर बेचकर पैंतीस सौ रुपए में दो घड़ियां खरीदता है। वह पूरे सौदे में ना तो लाभ कमाता है और ना ही हानि का उठाता है। प्रत्येक घड़ी का क्रय मूल्य क्या है? ये तो आसान है, ये हानि था, यहाँ पर जीरो, इनका डिफरेंस दस हो जाएगा, इनका डिफरेंस पच्चीस, पचम पच्चीस हो गया, पांच दूनी दस हो गया। तो सात बराबर हमको दे दिया था पैंतीस सौ, तो दो बराबर निकालते तो सात पंजे पैंतीस कितना आ जाता, जिसमें दस दिया हो, और अगर पांच बराबर निकालते तो जिसमें पच्चीस दिया हो। जीरो को तो वैल्यू तभी देंगे जब ऑप्शन इस तरीके से दिए हो। एक वस्तु को दस परसेंट की हानि पर बेचा जाता है, बहुत बढ़िया बात है। यदि इसके क्रय मूल्य में पांच रुपए की कमी की जाती है और विक्रय मूल्य में आठ रुपए की वृद्धि की जाती है तो इस पर दस परसेंट का लाभ अर्जित किया जाता है। वस्तु का मूल्य विक्रय मूल्य क्या होगा? तो देखो दस परसेंट की हानि पर बेचा जाता है, यानी कि यहाँ पर एक्स मान के कर लो कि या तो सौ से करेंगे तो हम आपसे कहेंगे कि परसेंटेज वाले आपको छूने नहीं है, जैसे चलो परसेंटेज से ही कर लेते हैं, हंड्रेड परसेंट चीज थी, दस परसेंट की हानि मतलब नब्बे परसेंट हो गया। अब क्या हुआ, क्रय मूल्य में पांच की कमी हो गई, यानी कि अब यहाँ से क्या हुआ, हंड्रेड परसेंट से पांच की कमी हो गई, ठीक है। विक्रय मूल्य में आठ रुपए की वृद्धि हो गई, यानी कि नाइन्टी परसेंट में आठ रुपए की वृद्धि हो गई, तो दस परसेंट का लाभ अर्जित किया, यानी कि ये चीज कितने में बेची, एक सौ दस की। भाई ये बन गया सेलिंग प्राइस, इसमें एक सौ दस परसेंट हमने कर दिया तो हमारा आंसर आ जाएगा। जीरो से जीरो चला गया, गुणा करेंगे ग्यारह सौ परसेंट, माइनस का पचपन हो गया, बराबर में नौ सौ हो गया और प्लस में अस्सी हो गया। तो 900 इधर लेके आ जाएंगे तो 200 परसेंट हो जाएगा और 55 उधर जाएगा जुड़ जाएगा तो 5 हो गया, आठ पांच तेरह हो गया। तो यहाँ तो पूछा था विक्रय मूल्य तो 90 परसेंट बराबर हम निकाल लेंगे एक सौ पैंतीस बटे दो सौ और गुणे में हो गया नब्बे, तो जीरो से तो जीरो चला जाएगा। फिर यहाँ से पांच दूनी दस हो गया, पांच सत्ते पैंतीस हो गया, पांच चौको बीस हो गया, नौ सत्ते तिरसठ यानी कि टू फोर्टी थ्री अपॉन में हो जाएगा चार, चार छंग चौबीस, जीरो हो जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंजे बीस यानी कि सिक्सटी पॉइंट सेवन फाइव। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं भाई, एक्स मान के कर लेते, कैसे कर लेते, जैसे यहाँ पर दस एक्स हो जाता है, ये नौ एक्स हो जाता है, तो जितने परसेंट की जगह है वहां पर एक्स आ जाता, बात वही पड़ती, लेकिन ये होता है एक्स से थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, ये तो हमारे रग रग में भरा गया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, एक्स बहुत जगह काम आता है जहां हम लोग फंसते हैं। दो सकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं एक्स सेंटीमीटर छब्बीस सेंटीमीटर है। पी और एस बड़े वृत्त पर बिंदु हैं और क्यू और आर छोटे वृत्त पर बिंदु हैं। यदि पी क्यू आर एस एक सीधी रेखा है तो क्यू आर बराबर चालीस है तो पी एस बराबर अड़तालीस है, तो एक्स का मान क्या होगा?
तो देखो अब सिंपल सी बात है, दो सकेंद्रीय वृत्त है तो सकेंद्रीय वृत्त पहले तो बना लो बढ़िया से। चलो ये बन के तैयार हो गए। अब 26x से बड़ा था, यानी कि बड़े वृत्त की त्रिज्या कितनी हो गई, कैपिटल आर लिख लेते हैं 26, और स्मॉल are की कितनी हो गई, एक्स हो गई। अब कह रहा था P और S बड़े वृत्त पर बिंदु और Q और R छोटे वृत्त पर बिंदु है। यदि P Q R X एक सीधी रेखा है तो P Q R, तो इस तरीके से कुछ बनेगा पी क्यू आर। अच्छा एस है ना, तो यहाँ पर एस कर लो। अब कह रहा था क्यू आर बराबर 40 है, यानी कि ये यहाँ से यहाँ तक की दूरी दे दी थी 40, पी एस बराबर दे दिया था 48, यानी कि ये पूरी डिस्टेंस दे दी थी हमको 48। तो देखो जो जो पता है पहले उसको पुट करते हैं। ये वाली वैल्यू हमको पता थी 26 हो गई, ये वाली डिस्टेंस दो भागों में इसको बराबर बांट देगी, यानी कि कहने का मतलब ये हो गया कि ये हो जाएगा 24 यहाँ से यहाँ तक, और ये कितना हो जाएगा 10, क्योंकि आपने पढ़ रखा है 10 24 26 का ट्रिपलेट, ठीक है, तो इससे बन जाएगा। अब नेक्स्ट क्या करना पड़ता है, इस साइड ले लो, ठीक है, इसको नहीं मिलाना था, एक सेकंड रुकिएगा, क्योंकि हमें क्या बड़ी वो तो निकाल ली, अब छोटी आर की जरूरत थी तो वहीं पर उसी पे तो काम करना था, क्यों फर्जी की नौटंकी करें हम लोग। तो यहाँ से इसको मिला लिया, ये क्या हो गई स्मॉल are हो गई, ये 10 हो गया। अब ये बताओ जब ये बड़ी वाली यानी कि जब पी एस को डिवाइड कर रहा था ये वाला लंब जिसपे मैं पेन चला रहा हूँ, तो ये इसको भी तो डिवाइड करेगा क्यू आर को, यानी कि ये वाली भुजा कितनी हो जाएगी 20 हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर 20 पता लग गई तो आर बराबर आर स्क्वायर बराबर 20 का स्क्वायर प्लस 10 का स्क्वायर लिख सकते हैं, बिल्कुल। तो ये 400 प्लस का 100 हो जाएगा, यानी कि आ जाएगा 5 और इंटू में 10 आंसर। अगला सवाल, पांच विषयों में से पहले तीन विषयों में राकेश के औसत अंक 75 थे और अंतिम तीन विषयों में औसत अंक 82 थे। यदि तीसरे विशेष में विशेष विषय में अंक 66 थे तो सभी पांच विषयों में औसत अंक क्या थे? तो देखो सिंपल सी बात है, तीन का 75 था, अंतिम तीन का बयासी था, ये टोटल कितने नंबर हो गए, छह नंबर हो गए। यानी कि जो बीच वाला नंबर है वो कहीं ना कहीं डबल जुड़ रहा है, यानी कि अगर हम लिख लें क्या तीन गुणे पचहत्तर और तीन गुणे बयासी, तो तीन यहाँ से कॉमन ले लेते हैं, पांच दो सात हो जाएगा, आठ सात पंद्रह हो जाएगा, तो ये सम आ जाएगा। अब तीन सत्ते इक्कीस हो गया, हासिल लगा दो, पंद्रह तीन पैंतालीस हो तो सैतालीस हो गया, माइनस का छियासठ, अब बटे पांच कर दो, क्योंकि ये जो था छह अंकों का सम था, तो छियासठ वहां से माइनस करके हम यहाँ से आंसर निकाल सकते थे, बिल्कुल निकाल सकते थे। तो ग्यारह से छह गया पांच बच गया, और छह से छह गया जीरो बटे चार कर दो, पांच अट्ठे चालीस, पांच एकम पांच हो गया। एक त्रिभुज की भुजाएं बारह, नौ और नौ सेंटीमीटर हैं, इस त्रिभुज के परिवृत्त की त्रिज्या क्या होगी? तो परिवृत्त की त्रिज्या देखो, एक फार्मूला आपने पढ़ा होगा A B C upon four delta. इसमें बहुत रेयर सवाल आते हैं, तो क्या होता है जिसकी प्रैक्टिस अच्छी नहीं होती वो ये फार्मूला भूल जाते हैं। तो ए बी सी बारह गुणे नौ गुणे नौ हो गया, बटे में चार हो गया।
अब इसका मान एरिया निकालना पड़ेगा। अब एरिया देखो समद्विबाहु त्रिभुज दिया गया था, आप तो या तो डायरेक्ट परपेंडिकुलर निकाल के कर सकते थे, नौ नौ बारह हो गया, यहाँ पर डालते तो ये हो जाता नाइन्टी और दो भागों में बांटता, यानी कि ये छः हो गया। तो ये वाली भुजा नहीं निकाल पाओगे, ये हो जाएगी नाइन का स्क्वायर माइनस सिक्स का स्क्वायर, यानी कि नौ छः पंद्रह और नौ में से छः गया तीन, तो तीन बार आ जाता, अंदर क्या बचता, रूट पाँच बचता। तो एरिया क्या हो जाता, इंटू में एक बटे दो बारह गुणे तीन रूट पाँच हो गया, ठीक है। तो यहाँ से बारह से बारह चला गया, दो दूनी चार हो गया, यानी कि तीन दूनी छः हो गया, या तो तीन से ये काट लो, तो नौ तिया सत्ताईस बटे में टू रूट पाँच आंसर आ जाएगा। और इतना आंसर नहीं मिल रहा है तो फिर कोई बात नहीं, रूट पाँच का ऊपर नीचे गुणा कर लो, तो ये मिल जाएगा सत्ताईस रूट पाँच बटे दस, ठीक है। एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात इतना है, मिश्रण में कुछ दूध मिलाया जाता है जिससे दूध और पानी का अनुपात इतना हो जाता है। प्रारंभिक मिश्रण के प्रतिशत के रूप में कितना दूध मिलाया गया था? तो सिंपल सी बात देखो, यहाँ पर मिल्क और वाटर एक और चार था, अब इसमें कुछ मिल्क मिलाया गया, यानी कि वाटर का रेशियो तो सेम रहना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर चेंज हो गया, इसमें गुणा कर देंगे किसका, चार का, तो ये चार हो जाएगा, ये चार दूनी आठ हो गया। अब यहाँ पर देखो कितना मिलाया गया है भाई, तो सात मिलाया गया, लेकिन उसने पूछा पहले के अकॉर्डिंग, पहले में कितना था, पांच था, गुणे में सौ कर दो, पांच दूनी दस, सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस परसेंट। अगला सवाल, आयुष और अभिषेक का वजन इतने अनुपात में है, अभिषेक का वजन 40% बढ़ जाता है और आयुष और अभिषेक दोनों का कुल वजन 60% बढ़ जाता है। यदि कुल भार 140 किलोग्राम हो जाता है तो वृद्धि के बाद आयुष का भार कितना होगा? अब इनको यहाँ से देखो, लास्ट से लाइन पकड़ो, 60% बढ़ा था, यानी कि कहने का मतलब है कि टोटल 160 बराबर दिया था 104, तो यहाँ से 100 बराबर निकालते तो 104 बटे 160 गुणे में 100 हो जाता, बिल्कुल हो जाता। जीरो से जीरो, दो पंजे दस हो गया, दो अट्ठे सोलह हो गया, तेरह अट्ठे एक सौ चार हो गया, ये तेरह पंजे पैंसठ, यानी कि एक्चुअल वजन उनका इतना था। अब हमारे हिसाब से रेशियो में आठ और पांच कितना हो गया, तेरह, तो तेरह बराबर कितना हो गया, पैंसठ, यानी कि पांच गुना हो रहा था, तो आठ पंजे कितना हो जाएगा, चालीस। ये कौन आ गया, ये आयुष की आ गई, ठीक है। अब पांच बराबर निकालते तो पच्चीस, पच्चीस किसकी आ जाती, अभिषेक की आ जाती, ठीक है। अब वो कह रहा था कि चालीस परसेंट वजन बढ़ गया अभिषेक का, तो चालीस परसेंट यानी कि पच्चीस का एक सौ चालीस परसेंट हमें निकालना था, तो पच्चीस चौकू सौ हो गया, चार तिया बारह, चार पंजे बीस, ये पैंतीस किसका हो गया, ये बढ़ गया अभिषेक का, यानी कि एक सौ चार से हम पैंतीस हटा देंगे तो चौदह से पांच गया, नौ बच गया, और फिर यहाँ पर नौ से तीन गया छह, यानी कि उनहत्तर केजी वजन ये किसका था, ये आपका आयुष का था, ठीक है। अगला सवाल करते हैं।
विवेक सुबह आठ बजे सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलना शुरू करता है। विवेक के चार घंटे के बाद नीरज उसी दिशा में 120 किलोमीटर की गति से चलना शुरू करता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? और फिर देखो जो ऑप्शन, इनको देखते ही आपको आगे बढ़ जाना है, ठीक है। आपको नहीं पता ये सवाल हार्ड हो सकता है कि नहीं हार्ड है, ठीक है। और आगे बढ़ के आप जब पूरा पेपर कर लेंगे तो आपको जब टाइम बचता है तब दोबारा में करना है, लेकिन ये तभी करना है जब आप आगे भी श्योर हो कि आप सवाल वही करेंगे जो आपको आते हुए हों। पता लगे आप आगे गए वहां फंस गए जाके, तो कोई मतलब नहीं बनेगा उस चीज का। तो देखो विवेक चार घंटे बाद चलना शुरू किया है तो चार घंटे में सत्तर के हिसाब से दो सौ अस्सी किलोमीटर दूरी तय कर ली होगी। अच्छा नीरज बाद में चल रहा, चलो कोई बात नहीं, तो 120 किलोमीटर के हिसाब से चलना शुरू करता है, तो जब 280 को पकड़ेगा किस समय, दोनों एक ही दिशा में चल रहे हैं तभी तो पकड़ेंगे, नहीं तो कोई पकड़ने वाली बात ही नहीं आती यहाँ पर। तो 280 बटे यहाँ से घटा देंगे तो ये 50, यानी कि हम कह सकते हैं पचम पच्चीस, तीन बटे पांच गुणे में साठ, यानी कि बारह पंजे साठ, बारह तीन छत्तीस, पांच घंटा छत्तीस मिनट बाद पकड़ लेंगे। लेकिन ये टाइम आएगा कब? देखो आठ बजे के बाद चार घंटे बाद तो वो चला, तो बारह ये बच्चों के, फिर उसके बाद इनका नंबर आया, यानी कि पांच छत्तीस पे वो पकड़ लेंगे। तो पहली तो कंडीशन सही होगी। नीरज और विवेक दोनों द्वारा अपराह्न चार बजे तक ती गई तय की गई दूरी कुल दूरी एक हजार अस्सी है। देखो चार बजे तक, तो आठ बजे से बारह बजे तक चार घंटे हो गए और चार और आठ घंटे तक कौन विवेक चला है सत्तर की स्पीड से, तो 560 किलोमीटर डिस्टेंस चली। 120 के हिसाब से वो चार बजे तक कह रहा था, तो नीरज आठ से चार बारह घंटे बाद कह रहा था, यानी सॉरी बारह बजे के बाद चलना शुरू किया तो चार ही घंटा चला, तो बारह चौक अड़तालीस, जोड़ के देखते हैं आठ से चौदह चार, हासिल लगा एक हो गया, छह चार दस, एक हजार चालीस आ रहा, तो दूसरा तो गलत हो गया। अगला सवाल, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले तीन वृत्त इस प्रकार रखे गए हैं कि प्रत्येक वृत्त अन्य दो वृत्तों को स्पर्श करता है। इन तीनों वृत्तों से घिरे भाग का क्षेत्रफल क्या होगा? तो देखो सिंपल सी बात है कि तीन वृत्त हैं, एक दूसरे को सब स्पर्श कर रहे हैं, चलो भैया ठीक है, और इसका हमसे एरिया पूछा है, तो यहाँ पर एक बढ़िया सा सुंदर टिकाऊ त्रिभुज बना लो जिसे कहते हैं समबाहु त्रिभुज, क्योंकि रेडियस सात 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 और ये हो गई सात। तो हमने एक चीज देखी कि अगर पूरे ट्रायंगल का एरिया निकाल लेते हैं, पूरे ट्रायंगल का एरिया, उसमें से ये सेक्टर वाले हटा देते हैं तो हमारा काम खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या करते हैं, अगर हमें पता हो समबाहु त्रिभुज की भुजा दो तो एरिया होता रूट थ्री, हमें पता लग गई चौदह, तो क्या गुना हो गया सात गुना, तो ये कितना हो जाएगा उनचास रूट थ्री।
तो ये हो गया किसका, ट्रायंगल का एरिया हो गया, माइनस करना पड़ेगा इसका। सेक्टर का एरिया अगर हम लिखें तो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ होता। अब यहां से एक चीज समझो कि बाईस बटे सात आर स्क्वायर का मान कितना हो जाएगा, सात गुणे सात, और थीटा कितना हो जाएगा भाई, एक यहाँ पर बनेगा, एक यहाँ पर बनेगा, एक यहाँ पर, यानी कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल कितना होता है, 180 होता है भाई। तीन सेक्टर हमें मिल रहे ना, तो हम वही रखेंगे, तो 180 बटे तीन सौ साठ, तो अट्ठारह दूनी छत्तीस हो गया, सात से सात चला गया, ये हो गया क्या, ग्यारह हो गया, तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर हमारा आंसर। अगला सवाल, त्रिभुज पी क्यू आर एक समकोण त्रिभुज है, कोण पी क्यू आर नब्बे डिग्री है, ठीक है, बहुत बढ़िया बात, सुंदर टिकाऊ वाली बात है ये तो। ये हो गया पी, ये हो गया क्यू, ये हो गया आर। कह रहा था क्यू एस लंब है पी आर पर, ठीक है, ये लो परपेंडिकुलर पड़ गया। पी क्यू दिया गया था छह और पी एस दिया गया था चार, तो इसको मान लो चार, और क्यू एस की लंबाई हमको बतानी थी, यानी कि इसकी लंबाई बतानी थी। इससे आसान सवाल हो सकता है क्या? 90 के सामने क्या हो गया, ये तो हाइपोटेनस हो गया, यानी कि इसको निकालेंगे तो छह का स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर हो गया, यानी कि छह चार दस और छह से चार गया दो हो जाएगा, यानी कि दो बाहर आ जाएगा, रूट में पांच आंसर आ जाएगा। 240 मीटर 80 मीटर का एक आयताकार बगीचा है, बगीचे के बाहर चारों ओर से 4 मीटर चौड़ा एक रास्ता बनाया गया है, पथ का क्षेत्रफल क्या होगा? तो देखो, एक तो तरीका होता है आप लोग फार्मूला याद कर लो, ठीक है, एक तरीका होता है आप अपने दिमाग में चीजें बैठा लो। अब आयताकार बगीचे के दोनों चारों तरफ चलना भाई इस तरीके से रहा होगा, इसके तरफ ये रहा होगा इसका रास्ता, ठीक है, एक बाहर आयत बन गया एक अंदर, तो बाहर वाले आयत की डिस्टेंस क्या हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, क्योंकि इधर चार प्लस होगा और इधर में भी प्लस का चार होगा। इसी तरीके से चौड़ाई कितनी हो जाएगी, अस्सी प्लस का आठ हो जाएगा, और अंदर वाले का दो सौ चालीस और अस्सी रहेगा, ठीक है। तो आपके पास दो तरीके होते हैं, आप जैसे करना चाहो वैसे कर सकते हो। तो यहाँ से करेंगे ये बन जाएगा दो सौ अड़तालीस, ये हो जाएगा अट्ठासी, ठीक है। तो गुणा कर लेते हैं, या तो ग्यारह गुणे आठ करके कर लो या तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं, और ऑप्शन का सहारा लेते चलते हैं, लेकिन हाँ ध्यान रखना दो ऑप्शन मिले तो एकदम डायरेक्ट नहीं, पहले करते चलो। तो यहाँ से अट्ठू अट्ठू चौसठ किया, एरिया निकाल लें, यहाँ से लगा छः हो गया, यहीं पर छोड़ दिया था हमने। फिर यहाँ पर चौबीस अट्ठे एक सौ बानवे होता है, एक सौ बानवे होता है, लास्ट में दो जीरो आएंगे, तो इसमें से ये घटाया जाएगा तो लास्ट में यूनिट डिजिट चार आएगी, तो आंसर लगा दो। तो ये ध्यान रखना है, और ऐसे चीजें की भी जाती है, अगर प्रैक्टिस अच्छे से नहीं होगी तब आप नहीं कर पाएंगे। संख्या 720 में एक और स्वयं संख्या को छोड़कर कुल कितने गुणनखंड हैं? तो 720 के हमें क्या करने पड़ेंगे, फैक्टर करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले किस पर आते हैं, 9 से कर लो, नौ अट्ठे बहत्तर हो गया, इधर पांच दूनी दस हो गया, ठीक है। इसको 2 की पावर 3 लिख सकते हैं और 9 को 3 की पावर 2 लिख सकते हैं। एक ये दो था तो ये पावर में 4 आ गई, 5 की पावर 1 हो गई। तो आप फैक्टर निकालेंगे तो 4 प्लस का 1, 2 प्लस का 1, और एक प्लस का एक हो गया, ठीक है। तो चार एक पाँच गुणे में तीन गुणे में दो, तो पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस हो गया। ये टोटल फैक्टर हो गए। लेकिन उसने क्या कहा, एक को और 720 को छोड़कर माइनस दो कर दो, यानी कि 28 आंसर। अगला सवाल, एक पुरुष और एक महिला द्वारा एक कार्य को पूरा करने में लगने वाले समय का अनुपात इतना है। पुरुष और महिला एक साथ कार्य को 24 दिनों में पूरा कर सकते हैं, महिला अकेले कितने दिनों में पूरा कर सकती है? तो यहाँ पर देखो टाइम का रेशियो दो अनुपात तीन दिया था, तो इफिशियंसी में रेशियो कितना हो जाएगा, तीन अनुपात दो। एक पुरुष और एक महिला, यानी कि एक पुरुष और एक महिला का ये आ गया कितने दिनों में, 24 दिनों में, तो दोनों की इफिशियंसी पांच हो गई। अब किसको करना है, महिला को अकेले, तो अकेले करने के लिए महिला की इफिशियंसी तो हो गई, तो 12 कर देंगे, 12 पंजे 60 दिन में फिनिश। अगला सवाल, अब यहाँ पर देखो ये तो आसान सवाल है, हर जगह वैल्यू पुटिंग करने की भी पेपर में भी ना सोचा करो। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं वन माइनस का साइन स्क्वायर है, और ये फार्मूला हो गया किसका, sine A A A minus B और ए प्लस बी का, तो ए प्लस का बी हो, ठीक है। तो ये कैंसिल आउट हो गया, आंसर हो गया हमारा वन अपॉन वन माइनस का साइन ए। अगला सवाल, एक डीलर पंद्रह हजार रुपए प्रति मशीन की दर से दो मशीनें बेचता है, एक पर उसे बीस परसेंट का लाभ होता है और दूसरी पर उसे चालीस परसेंट की हानि होती है। पूरे सौदे में उसका लाभ और हानि परसेंटेज बताइए। तो देखो 20 परसेंट का लाभ का मतलब हो गया एक बटे पांच, यानी कि पांच की चीज छह में बेची गई, ये क्या हो गया कॉस्ट प्राइस, ये हो गया सेलिंग प्राइस। चालीस परसेंट हानि का मतलब पहले तो चालीस परसेंट का ही मतलब लिख लो, दो दूनी चार, दो पंजे दस, यानी कि पांच की चीज दो लॉस में बेची, यानी कि कितने में बेची, तीन। अब वो ये कह रहा था पंद्रह सौ रुपए प्रत्येक मशीन की दर से दो मशीनें बेची, यानी कि उसका सेलिंग प्राइस बराबर है, तो दो का गुणा करना पड़ेगा इसमें, पूरे सौदे में लाभ और हानि बतानी थी। तो यहाँ से देखो इसमें क्या हुआ, एक रुपए का प्रॉफिट हुआ, यहाँ से लॉस हो रहा था और टोटल दो का गुणा करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ से चार रुपए का लॉस हो गया। तो यहाँ से लॉस कितना हुआ हमें तीन रुपए का, यानी कि तीन का लॉस हुआ। टोटल अपने पास से लगा कितने दिए, पांच दूनी दस और दस और पांच पंद्रह, गुणे में कर दो सौ, तो तीन पंजे पंद्रह हो गया, पांच दूनी दस, बीस परसेंट आंसर। अगला सवाल, अब ये तो बिल्कुल आसान सवाल है, x बराबर क्या रखना था, माइनस वन रखना था, तो यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा, ये नीचे ये भी माइनस का वन रह जाएगा, ये प्लस का वन हो जाएगा क्योंकि पावर क्या है आपकी इवन है, यहाँ पर भी ये प्लस का वन हो जाएगा, ये सारे कैंसिल आउट, जीरो आंसर। अगला सवाल, त्रिभुज एस टी यू में एस एक्स और टी यू पर माध्यिकाएं हैं, यदि एस एक्स और बराबर टी एक्स है तो कोण टी एस यू का मान क्या होगा। तो देखो एस टी यू, जब ये अटपटे नाम दिए जाते तो थोड़ी और दिक्कत हो जाती है, क्योंकि हम लोग जनरली ए बी सी करते हैं, पी क्यू आर करते हैं, तो दिक्कत तो होती ही है। तो ये एस हो गया, ये टी हो गया, ये यू हो गया। तो कह रहा था एस एक्स टी यू पर माध्यिका का काम कर रही है, यानी कि ये दो बराबर भागों में बांट दिया। और फिर यहाँ पर कह रहा था कि एस एक्स ठीक है, और टी एक्स बराबर है, यानी कि ये इसके बराबर कर दिया। अब देखो यही चीज आपको अभी हमने समझाई थी, क्या समझाई थी, अगर मान लो ये सर्किल बना है, अर्धवृत्त में बना कोण क्या होता है, समकोण होता है, और इसमें कौन कौन सी भुजाएं बराबर होती हैं, एक दो तीन बराबर होती हैं, देखो बिल्कुल वही बन रहा है। और टी एस यू पूछा है, यानी कि ये यहाँ पर क्या बनेगा, 90 बनेगा। तो ये आप बिल्कुल प्रैक्टिस कीजिए, आपको आसानी से चीजें समझ में आएंगी। एक दुकानदार एक वस्तु के अंकित मूल्य पर 20% की छूट देता है और उसे 5% की हानि होती है। यदि वस्तु को अंकित मूल्य पर बेचता तो उसे लाभ परसेंटेज क्या होता। तो आपको पता है कि मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस, जिसमें भी आपको लॉस हो रहा है या प्रॉफिट होता है वो किसके नीचे आ जाता है, मार्क प्राइस के नीचे, यानी कि ये 95 हो गया। और 20% की छूट यानी कि ये कितना हो गया, 80 हो गया। ये 16 हो जाएगा, ये 19 हो जाएगा, यानी कि कितने का प्रॉफिट होता है अगर कॉस्ट मार्क प्राइस पे बेचता, 3 का, बटे में 16 गुणे में 100 कर दो, तो यानी कि 300 बटे कितना हो गया, 16 हो गया। यहाँ से करेंगे 16 एकम 16, बचा कितना है, 14 बच गया, ठीक है। 16 अट्ठे 128 कर देंगे क्योंकि 16 नए में हो जाएगा 144, वो ज्यादा हो जाएगा तो 1 8 एक ही में मिलना, आंसर लगा, ठीक है। ये चीज तो पता होगी ना, मार्क प्राइस पे छूट देते हैं तो ये कितना हो गया, 80%, और इसी जो बन गया सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस पे प्रॉफिट निकाल लेंगे तो वो बन जाएगा, लॉस हो रहा था तो लॉस परसेंटेज कर लो। तो ये भी देखो, ये भी सेलिंग प्राइस बन गया, ये भी बन गया, दोनों को बराबर कर लिया। अगला सवाल, अब यहाँ पर देखो ये भी आसान सवाल है, ये लिखा हुआ क्या था, ए प्लस का वन अपॉन में ए माइनस का वन, ठीक है, और यहाँ पर लिखा था ए माइनस का वन अपॉन में ए प्लस का वन। जब हम यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे, इनको दोनों को अलग भी तो लिख सकते हैं, यहाँ से इनको अलग करके भी लिख सकते हैं, ये भी तो कर सकते हैं, ठीक है, कर लिया। तो ये क्या ऊपर ए प्लस का वन बन जाएगा, प्लस में ए माइनस का वन बन जाएगा, नीचे बच जाएगा under root A minus one और ए प्लस का वन हो जाएगा, यानी कि लिख सकते हैं ए स्क्वायर माइनस का वन। अब ऊपर देखो कोई क्या हुआ भाई, अच्छा वन था यहाँ पर, ये कैंसिल आउट हो गया, यानी कि two A upon under root A square minus का वन हो गया। अब ए की जगह क्या था, कोसेक था, तो यहाँ पर two into cosec A upon में ए स्क्वायर, यानी कि कोसेक स्क्वायर माइनस वन बराबर क्या होगा, कॉट स्क्वायर होगा, और रूट से बाहर निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, कॉट ए। कॉट ए को हम लिख क्या सकते हैं, cos A upon sine A लिख सकते हैं। अब ये साइन ए पहुंच जाएगा किधर, ऊपर। जैसे ही साइन ए ऊपर पहुंचा तो क्या होगा, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, क्योंकि साइन ए का अपोजिट होता है वन अपॉन कोसेक ए। तो ये जैसे ही कैंसिल आउट हुए तो कॉस ऊपर पहुंच जाएगा, फटाक से बोलेगा मैं आ गया, मैं हूं डॉन। अगला सवाल, टेन ए बराबर इतना दिया था, इसका हमको मान निकालना, तो वेरी सिंपल सवाल है बिल्कुल। यहाँ पर क्या हो गया, लंब बटे आधार होता है तो तीन त्रिका नौ एक दस हो गया, यानी कि ये कितना हो जाएगा, रूट दस हो जाएगा। मान रख दो साइन ए, साइन ए में क्या होता है, लंब बटे आपका कर्ण होता है। ये इसलिए लिया है क्योंकि लोगों को कंफ्यूजन में रहता है कि साइन बराबर लंब बटे कर्ण होता है कि आधार बटे होगा, ये सब दिक्कत होती है, इसीलिए ये सवाल लिए गए। और वैसे भी मैंने पहले ही बोला, मैंने वो सवाल लिए हैं कि जो आपके आ सकते हैं और अच्छे सवाल हैं। तो कॉस ए क्या होगा यहाँ पर, सिंपल सी बात है, आधार बटे कर्ण होगा। तो ये तीन तरह का नौ बटे दस आंसर। अगला सवाल, तो यहाँ पर इसका मान पूछा गया था, तो सबसे पहले इधर दोनों में दो जोड़ लेते हैं, तो ये क्या बन जाएगा, x plus one upon x बराबर क्या बन गया, तीन बन गया। सिंपल सी बात है, अब यहाँ पर पहुंचना था तो तीन के क्यूब माइनस का तीन गुणे तीन हो जाएगा, यानी कि सत्ताईस माइनस का नौ आंसर अठारह। अगला सवाल, एक वृत्त की त्रिज्या इतनी है, एक चाप द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण इतने डिग्री है, तो संबंधित चाप की लंबाई कितनी होगी। सिंपल सी बात है भाई, बयालीस सेंटीमीटर त्रिज्या हमें पता ही लग गई, चाप हमें निकालना था, तो चाप की अगर लंबाई निकालनी हो तो टू पाई आर थीटा बटे तीन सौ साठ हो जाएगा, ये फार्मूला होता है। तो यहाँ पर लिख देंगे क्या, दो गुणे बाईस बटे सात, आर का मान है फोर्टी टू, थीटा का मान है एक सौ पचास, बटे में हो गया तीन सौ साठ, तो सात छक्का बयालीस, छह चरंग छत्तीस हो गया, पंद्रह चौकू साठ हो गया, दो दूनी चार हो गया, इधर आ गया एक, एक सौ दस आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, ए प्लस बी बराबर इतना, ए बी बराबर इतना, तो इसका मान हमें बताना था। तो सिंपल सी बात देखो, अगर आपको ये पता हो x plus one upon x बराबर ए, तो x cube plus one upon x cube बराबर आप क्या करते हैं, ए माइनस का थ्री ए करते हैं, ए क्यूब माइनस का थ्री ए। लेकिन आप एक चीज और ध्यान रखना, इसमें एक और गुणा होता है, किसका गुणा होता है, x into one upon x का, यानी कि इन दोनों का प्रोडक्ट, लेकिन यहाँ पर कट जाता है। तो इसी तरीके से हम इस पर जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, यानी कि माइनस पांच का होल क्यूब और फिर माइनस में माइनस का पांच इंटू में थ्री और आ जाएगा क्या, ए बी आ जाएगा। तो ए बी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, ए बी की जगह हम इंटू में छह, तो पांच का क्यूब कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, पांच तीन पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे हो गया। तो यहाँ से ये पांच, बारह से नौ गया तीन, माइनस का पैंतीस आंसर। अगला सवाल, शांत जल में नाव की गति धारा की गति से अनुपात इतना है और नाव धारा के अनुकूल 24 मिनट में 22 किलोमीटर की यात्रा कर सकती है, तो नाव को धारा के प्रतिकूल भी 50 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। तो देखो नाव की गति यानी कि यहाँ पर लिख लेते हैं बोट और ये हो गई स्ट्रीम, यानी कि आठ अनुपात तीन। अब क्या कह रहा था, अनुकूल, यानी कि दोनों 22 किलोमीटर आठ तीन ग्यारह एक्स, स्पीड हमने जोड़ दी 24 मिनट, मिनट को घंटे में चेंज कर लेते तो 11 दूनी 22, इधर हो जाएगा कितना 12, 12 पंजे साठ, तो एक्स बराबर 5 आ गया, स्पीड निकाल लोगे आठ पंजे चालीस हो गई और पांच तिया पंद्रह हो गई, समझ में आ गई। अब 50 किलोमीटर से प्रतिकूल जाना है तो दोनों का डिफरेंस हमें करना पड़ेगा, कितने आ जाएगा 25, तो 25 दूनी 50 कितना आ जाएगा 2 घंटे। अगला सवाल, अब हमसे इसका मान पूछा गया था। अब यहाँ पर देखो प्योर नंबर लिखे हुए हैं, बस कहानी यहीं पर खत्म हो गई। आप वैल्यू पुटिंग कर दो फटाफट। यहाँ पर देखो एक चीज ध्यान रखना, ये चीज ध्यान रखना, जीरो और नब्बे सोच समझ के रखना, टेन थीटा और कॉट थीटा भी दिए हुए हैं, नहीं तो फिर फंस जाओ, वहीं रह जाओगे। तो हम यहाँ पर क्या रखते हैं, थीटा बराबर तीस डिग्री पुट करके देखते हैं। तो एम बराबर कितना आ जाएगा, सेक तीस, सेक तीस कॉस तीस का अपोजिट होगा, यानी कि two by root three minus का वन बाई रूट थ्री। तो एम बराबर कितना आ गया, वन अपॉन रूट थ्री। इसी तरीके से एन बराबर करेंगे, तीस का मान टू हो गया और यहाँ पर हो जाएगा तीस यानी कि रूट थ्री। ठीक है, दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे एम इंटू एन, तो ये अंदर मल्टीप्लाई इसको करते हैं, one upon root three into में टू हो गया प्लस का one upon root three into में रूट थ्री हो गया, ये कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, अब क्या करते हैं, एम माइनस एन करना था, यानी कि एम माइनस एन और करेंगे तो क्या मिलेगा, ये समझ गए हो ना ये कर क्यों रहे, क्योंकि यहाँ से अब जब सॉल्व करेंगे तो एम प्लस का एम एन माइनस का एम मिला, तो एक यहाँ से कर लिया, उसके बाद एक एम माइनस एन कर लेंगे, तो एम कितना था one upon root three, N कितना था टू माइनस का रूट थ्री था। तो यहाँ से क्या करते हैं, एलसीएम लेके बना लेते हैं इसी, टू रूट थ्री हो जाएगा और माइनस में तीन हो जाएगा, अपॉन में हो जाएगा रूट थ्री। तो यहाँ से कर लेंगे माइनस कॉमन लेकर तो बच जाएगा टू और प्लस का टू रूट थ्री अपॉन में रूट थ्री। अब क्या करते हैं, दोनों को जोड़ देंगे, इन दोनों को, तो भैया जोड़ते हैं। तो देखो सबसे पहले तो अलग ही अलग रहने देते ज्यादा फायदा, तो इसको अलग करके कर रहा हूँ, माइनस का two upon root three minus का रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, टू बच जाएगा। फिर इधर वाला लिखते हैं प्लस का टू अपॉन रूट थ्री और इधर हो गया प्लस का वन, तो ये इससे कैंसिल आउट हो गया, यहाँ से ये क्या दे दिया माइनस का वन। ठीक है, अगला सवाल, पी एक टंकी को पांच घंटे में भर सकता है, क्यू उसी टंकी को दस घंटे में भर सकता है, आर उसी टैंक को बीस घंटे में खाली कर सकता है, तीनों मिलकर उसी टंकी को भरने में कितना समय लेंगे। तो देखो पाँच दस ये भरने वाले हैं और ये खाली करने वाले ये बीस घंटे, एलसीएम कितना हो गया बीस। तो ये एफिशिएंसी चार दो और एक, यानी कि चार दो छः से तो भरा जाएगा पानी और ये खाली करेगा, तो यानी कि हमें बीस काम किससे करना पड़ेगा, छः से एक गया पाँच, पाँच चौकू बीस, चार घंटे लगेंगे। अगला सवाल, जितेंद्र और नरेंद्र की आय का अनुपात इतना है, उनके व्यय का अनुपात छह अनुपात पाँच है। यदि जितेंद्र अट्ठाईस सौ रुपए की आय में से चार सौ रुपए की बचत करता है तो नरेंद्र की बचत ज्ञात कीजिए। तो सिंपल सी बात है, जितेंद्र थे भाई साहब, नरेंद्र थे, ये चार थे, ये सात थे। जितेंद्र का अट्ठाईस सौ दिया था, कै गुना हो रहा था सात सौ गुना, इसका भी सात सौ गुना कर दें, ये कितना हो गया उनचास सौ हो गया। अब वो ये कह रहा था कि अट्ठाईस सौ रुपए में से चार सौ रुपए की बचत करता है, यानी कि अट्ठाईस सौ माइनस का चार सौ कर देंगे तो ये चौबीस सौ रुपया क्या हो गए, उसका खर्च हो गया। यानी कि खर्च उनका छह अनुपात पांच में था, इसकी वैल्यू चौबीस सौ दे दी तो क्या गुना हो रहा था चार सौ, इसका भी चार सौ गुना कर दो तो कितना हो जाएगा दो हजार हो जाएगा। तो नरेंद्र की बचत कितनी हो जाएगी, इससे घटा दो यानी कि उनतीस सौ आंसर। अगला सवाल, पंद्रह से विभाजित तीन अंकों की सभी संख्याओं का योग कितना होगा? तो अब एक एक चीज देखो, यहाँ से पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है और पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, ये आ गई एक संख्या। अब लास्ट में नौ सौ निन्यानवे से पहले कौन सी संख्या होगी? तो पंद्रह आ रहा है तो लास्ट में पांच तो होना जरूरी है, यानी कि हम नाइन नाइन फाइव देखेंगे सबसे पहले, ये कट रही है कि नहीं कट रही है। तो ये तीन से तो नहीं कटेगी, पांच से तो कट जा रही है आपकी बात समझना मेरी। अब इसके अलावा क्या बचता है, नौ सौ नब्बे बचता है, ये तीन से भी कटेगा और पंद्रह से भी, क्योंकि पंद्रह में में पांच आ रहा है, पांच से कटने के लिए हमें लास्ट में जीरो चाहिए या तो पांच चाहिए। इनका सबका हमसे पूछा था सम, ये यानी कि सबसे पहले तो ये निकाल लो यहाँ पर संख्याएं कितनी है। तो संख्याएं कैसे निकालते हैं, नौ सौ नब्बे माइनस का एक सौ पांच बटे में डिफरेंस, डिफरेंस क्या चल रहा होगा पंद्रह पंद्रह का मल्टीपल यानी कि पंद्रह का, प्लस का क्या कर देते हैं वन। तो यहाँ से हम घटाएंगे, दस से पांच गया पांच हो गया, आठ बचा और फिर यहाँ पर बचा नौ से गया आठ, बटे में कर दो पंद्रह। तो यहाँ से करेंगे पंद्रह पना पचहत्तर हो गया, बचा कितना तेरह, तो पंद्रह ने में एक सौ पैंतीस प्लस का एक यानी कि टोटल संख्या साठ हो गई। अब इन संख्याओं का अगर हम लिखते क्या एवरेज, एवरेज लिखते तो क्या आ जाता है एक सौ पाँच प्लस का नौ सौ नब्बे बटे में दो। हमने आपको बताया था कभी भी डिफरेंस अगर आपका बराबर हो जाए यहाँ पर पांच, तो फिर क्या होता है लास्ट संख्या प्लस की फर्स्ट संख्या बटे में कर देते हैं दो। अब फिर ये तो बन गया, अब संख्याएं साठ सम आ जाएगा निकल के, दो तीन छह हो गया यानी कि जीरो हो जाएगा, तीन पंजे पंद्रह हो जाएगा और तीन एम सत्ताईस हो जाएगा, सत्ताईस एक अट्ठाईस, तीन एकम तीन, आंसर। अगला सवाल, एक संभाव एक समबाहु त्रिभुज एबीसी के अंदर केंद्र ओ वाला एक वृत्त खींचा जाता है और भुजा की लंबाई 12 सेंटीमीटर है। उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो अंतः वृत्त में नहीं है। तो अब यहाँ पर सिंपल सी एक चीज आपको दिमाग के लिए लगाना था कि समबाहु त्रिभुज का एरिया, एरिया ट्रायंगल का एरिया माइनस में सर्किल का एरिया हमको करना था। तो अब अगर इसका लिखते तो भुजा तो मैं बारह पता थी, हमने आपको बताया अगर भुजा दो हो तो एरिया रूट थ्री, अब भुजा हो गई बारह का गुना हो गया रूट छः, सॉरी छह गुना हो गया तो एरिया छत्तीस रूट तीन हो जाएगा, इसका स्क्वायर करके चिपका देते तो ये तो आ गया छत्तीस रूट थ्री। अब माइनस में सर्किल का क्या होगा भाई, इन रेडियस हमें निकालनी है तो आर बराबर क्या होगा ए अपॉन टू रूट थ्री होगा, यानी कि ए कितना दिया था बारह बटे में टू रूट थ्री, दो छक्के कितना हो गया बारह, तीन दूनी छह हो गया, यानी कि टू रूट थ्री रेडियस आ गई। यानी कि अब हम एरिया लिखेंगे तो पाई आर स्क्वायर यानी कि बाईस बटे सात, आर स्क्वायर का मतलब दो दूनी चार गुणे में तीन हो, ठीक है। तो अब यहाँ पर ऑप्शन तो बहुत बढ़िया दिए गए थे, थोड़ा सा इसमें कर लो, सात तिया इक्कीस करके कर लो, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस हो गया, अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसको 36 गुणे रूट थ्री को one point seven three two लिखना पड़ेगा। अब गुणा कर लेते हैं, one point seven three two गुणे में कर लो थर्टी सिक्स, तो छः दूनी बारह हो गया, छः तिया अठारह, तीन दूनी छः, यानी कि अठारह छः चौबीस हो गया, चौबीस एक पच्चीस, हासिल लगा दो हो गया। फिर यहाँ तक हो चुका छः सत्ते बयालीस, तीन तरका नौ, यानी कि बयालीस और नौ इक्यावन हो गया, इक्यावन और दो तिरपन की तीन हासिल लगा पाँच हो गया। फिर आप पहुंचेंगे छः कम छः हो गया, सात तिया इक्कीस हो गया, इक्कीस और छः सत्ताईस, सत्ताईस और पाँच बत्तीस हो गया, हासिल लगा तीन हो गया। फिर करेंगे तीन एकम तीन, तीन तीन छः, यानी कि आ जाएगा बासठ दशमलव तीन दो तीन पाँच दो, तो बासठ दशमलव तीन पाँच दो माइनस का थर्टी सिक्स कर देंगे, यानी कि यहाँ से करेंगे तो बारह से छः गया तो छः बचा और पाँच से तीन गया दो, यानी कि छब्बीस समथिंग आना चाहिए, तो छब्बीस के आसपास आंसर लगा दो, ठीक है। और इससे कम ही आएगा क्योंकि हमने क्या किया थोड़ा वैसे करके कर लिया, तो समझ सकते बात को। यहाँ पर हमें ज़्यादा सा घटाना पड़ता तो हमारा चौबीस के आसपास पहुंच जाते, और इतनी कैलकुलेशन थी तो क्या करें, करना ही पड़ा। अब यहाँ पर देखो इसको थोड़ा जितिन ही कर लेना, सब जगह जितिन ही है, ठीक है, जहाँ पर जिन लिख गया है जिन होना नहीं चाहिए, और जिसका नाम हो उसके लिए तो माफी चाहता हूँ। अब से तीन वर्ष बाद जितिन की आयु, जिन जितिन की वर्तमान आयु और आठ वर्ष पहले की आयु की औसत आयु से दोगुनी है। तो समझो पहले तो हमें वर्तमान आयु निकाल लो, पहले वर्तमान आयु मान ली हमने x, तीन वर्ष बाद यानी कि तीन वर्ष बाद लिखेंगे तो x प्लस तीन, और वर्तमान आयु और आठ वर्ष पहले, आठ वर्ष पहले की आयु से दोगुनी है औसत आयु से, यानी कि इन दोनों का औसत आयु लिखें तो क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी औसत आयु की दोगुनी होगी, यानी कि इसका दो गुना होगा क्या, x प्लस का तीन। तो ये कैंसिल आउट हो गया, ये बन गया टू एक्स माइनस का x और ये तीन प्लस का आठ हो गया, यानी कि यहाँ से x बराबर आ गया ग्यारह। पूछा क्या गया, पांच वर्ष पहले जितिन की आयु, तो ग्यारह से पांच घटा दो छह आंसर। अगला सवाल, वस्तु ए पर बीस परसेंट की छूट वस्तु बी पर पंद्रह परसेंट की छूट के बराबर है, ए और बी का अंकित मूल्य का अनुपात क्या होगा? ये इससे सरल सवाल नहीं हो सकता भाई। पाँच तीन पंद्रह, पाँचों को बीस। चक्रवृद्धि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से संयोजित पर बीस परसेंट प्रतिवर्ष की दर से छह हजार रुपये उधार दिए जाते हैं। अठारह महीने का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? तो अठारह महीने में छह छह महीने की कैश स्लैब बनेगी तीन, यानी कि अल्टीमेटली टाइम कितना हो गया तीन वर्ष। रेट कितनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी दस परसेंट। अब बताओ कुछ बचा है सवाल में? आपको सिंपल उसने बोल दिया है कि एक हजार की वैल्यू आपको छह हजार दी है और आपको निकालनी है थर्टी थ्री पॉइंट वन की वैल्यू। बस ये इससे हटा दो, छः कम छः, छः तीन अठारह, छः तीन अठारह एक उन्नीस। सिंपल सी बात है ना भाई। आपने क्या करना है, दस दस से चीज ग्यारह हो गई, तीन साल की बात करा तो एक हजार से तेरह सौ इकतीस हो गई, इसकी वैल्यू दी गई तो इनका डिफरेंस ब्याज हो जाता है, बात खत्म। अगला सवाल, एक दूध दूध व्यापारी पचास रुपए प्रति लीटर की दर से तीस लीटर दूध खरीदता है और उसमें बीस लीटर पानी मिलाता है। पानी मुफ्त है भाई। यदि वह इस मिश्रण को अड़तालीस रुपए प्रति लीटर की दर से बेचता है तो ज्ञात कीजिए लाभ क्या है। तो देखो उसने टोटल प्रॉफिट कितना लिया भाई, बीस लीटर पानी इतना तो उसने प्रॉफिट ले लिया, यानी कि नौ सौ साठ रुपया उसने प्रॉफिट ले लिया है। लेकिन अब यहाँ से देखो उसने दूध पचास रुपए के हिसाब से खरीदा था, इधर दो रुपए कम भी तो हो गए, यानी कि उसे लॉस कितने को हो गया, तीस गुणे दो रुपया का, यानी कि साठ रुपया का, यानी कि अल्टीमेटली प्रॉफिट नौ सौ रुपया का हुआ। नौ सौ का प्रॉफिट हुआ, लेकिन उसने अपने पास से लगाए कितने थे, पचास गुणे तीस, क्योंकि तीस लीटर दूध खरीदा पचास के हिसाब से इतने ही लगाए होंगे, तो दो जीरो यहाँ से चले गए, पांच तीन पंद्रह छक्का नब्बे आंसर। अगला सवाल, अंकित मूल्य का बीस परसेंट लागत मूल्य के पचास परसेंट के बराबर है, तो यदि कोई छूट नहीं दी जाती है तो लाभ परसेंटेज बताइए। देखो मार्ग प्राइस पर और कॉस्ट प्राइस का रेशियो बढ़ा लो, अंकित मूल्य का बीस परसेंट का बीस परसेंट लागत मूल्य के पचास परसेंट के बराबर है। अच्छा ये बात कह रहा है भाई, अलग तरीके से कह रहा है थोड़ा, बहुत बढ़िया बात है। एमपी अपॉन सीपी पाँच बटे दो हो जाएगा, तो कितने का प्रॉफिट लेता, तीन का, किस पर, दो रुपया पर, गुणे में सौ कर दो, तो आंसर डेढ़ सौ परसेंट। अगला सवाल, एक व्यापारी एक वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, यदि वह उसे लागत मूल्य के आधे पर खरीदता और पहले के समान विक्रय मूल्य पर बेचता तो लाभ क्या होगा। भाई बीस परसेंट लाभ पर बेचता है, आधे पर खरीदता यानी कि पचास में खरीदता, पहले जैसे पे ही बेचता तो सत्तर का प्रॉफिट लेता, किस पर, जो अपने पास से उसने खर्च किए, यानी कि आंसर आ जाता है एक सौ चालीस परसेंट। अगला सवाल, त्रिभुज एबीसी एक संपूर्ण त्रिभुज है, कोण ए 90 है, बहुत बढ़िया बात है, कोण ए पर आपको 90 बोल दिया है, ए बी सी हो गया है, ठीक है, ए पर 90 है, ए बी बराबर आपको चार दिया है, बी सी बराबर आपको पांच, तो ये तो आप होशियार हैं, ये कहाँ से आ गया, यानी कि बी बराबर निकालेंगे तो बी एंगल यहाँ पर, यानी कि आधार बटे कर्ण हो जाएगा चार बटे पांच सी। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है भाई, कॉट सी पूछा गया तो कॉट सी क्या होता है, टेन का तो पता है लंब बटे आधार, लेकिन उसका अपोजिट हो जाएगा, यानी कि तीन बटे चार, चार चौकू सोलह हो गया, पांच तीन पंद्रह, नीचे में आ गया बीस, यानी कि आंसर आ जाएगा इकतीस बटे बीस। अगला सवाल, अब यहाँ पर ये चीज मैं आपको बता चुका हूँ, यहाँ पर हमें निकालना है x cube minus y cube. अब आपको जब दिया जाता है x minus one upon x बराबर ए, अगर आपसे हम पूछ देते हैं तो x cube minus one upon x cube क्या होगा, तो ए क्यूब प्लस का थ्री ए आप लोग बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर इन दोनों का प्रोडक्ट भी होता है जो कि कैंसिल आउट हो जाता है, किन दोनों का, इन दोनों का। इसी तरीके से यहाँ पर चलेगा आठ क्यूब प्लस का थ्री इंटू एट, और प्रोडक्ट में क्या आ जाएगा, एक्स इंटू वाई आ जाएगा। एक्स और वाई का मान कितना दिया, एक्स वाई बराबर हमको वन दिया है, तो इंटू में वन हो गया, तो पाँच सौ बारह प्लस में आठ तिया चौबीस, तो चार दो छः हो गया, दो और एक तीन हो गया, पाँच हो गया। लेकिन इसके साथ हमें दो को भी चिपकाना था, तो दो छक्के बारह हो गया, दो तिया छः एक सात हो गया और दो पंजे दस। अगला सवाल, दो दर्जन केलों का क्रय मूल्य तीस रुपए है। पंद्रह केले बारह रुपए प्रति दर्जन की दर से बेचने के बाद दुकानदार शेष केले पचास रुपए प्रति दर्जन की दर से बेचता है, हानि परसेंटेज बताइए। तो देखा है चौबीस दर्जन केले, यानी कि सॉरी दो दर्जन चौबीस केले तीस रुपए, यानी कि ये तो कॉस्ट प्राइस हो गया। अब यहाँ से बारह रुपए प्रति बारह केले हो गए और पंद्रह केले कितने हुए, पंद्रह रुपए हो गए, यानी कि ये क्या हो गया, सेलिंग प्राइस हो गया। फिर नेक्स्ट लाइन में कह रहा है पांच रुपए प्रति दर्जन, यानी कि बारह केले पांच रुपए के, तो बचे कितने थे भाई, टोटल तो तीस थे, तीस सॉरी चौबीस थे, चौबीस में पंद्रह बेच दिए तो बचे कितने, नौ केले बचे, यानी कि पांच बटे बारह गुणे में नौ हो गया, तीन त्रिका नौ, तीन चौकू बारह, यानी कि पांच तिया पंद्रह बटे चार हो जाएगा, चार तिया बारह हो गया, तीन बच गया, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंजे बीस, यानी कि टोटल सेलिंग प्राइस कितना हो गया, अठारह दशमलव सात पांच हो गया। अब हमें चाहिए क्या था, तीस, हम इन दोनों में बना लेते हैं रेशियो, रेशियो बनाने से सवाल आसान हो जाएगा। वैसे भी कर सकते हो डिफरेंस करके, लेकिन ऐसे भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ से करते हैं पंद्रह दूनी तीस, डबल जीरो हो जाएगा, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह पना पचहत्तर, तो पच्चीस अट्ठे दो सौ पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। तो देखो कितने का यहाँ पर लॉस हुआ, तीन रुपए का लॉस हुआ, किस पर, आठ पर गुणे कर दो सौ, तो आंसर आ जाएगा साढ़े सैंतीस परसेंट। अगला सवाल, यदि मनोज 10 किलोमीटर प्रति घंटे की गति के बजाय 12 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से साइकिल चलाता है तो वह 15 किलोमीटर अधिक साइकिल चलाता है, उसके द्वारा साइकिल से तय की गई वास्तविक दूरी कितनी है। तो सिंपल सी बात है, 10 की बजाय वो 12 से चला रहा है, ये स्पीड में रेशियो, तो डिस्टेंस का भी सेम रेशियो होगा, क्योंकि टाइम तो क्या कह रहा था कांस्टेंट हो गया, स्पीड बढ़ गई, स्पीड की वजह से हमारे हिसाब से दो ज्यादा चल रहा क्वेश्चन में पंद्रह, तो वास्तविक दूरी कितनी थी दस थी, तो पांच गुना हो रहा था, तो आंसर हो गया पचहत्तर। अगला सवाल, अब ये देखो सीरीज वाले सवाल हैं, ये भी पूछे जा सकते हैं। एक इंटू दो कर दो प्लस का one upon two into three कर दो प्लस का, यहाँ पर करेंगे तीन गुणे में चार, तो ये देखो क्या लिख सकते हैं, one upon one upon two plus का वन अपॉन टू माइनस का वन अपॉन थ्री प्लस का वन अपॉन थ्री माइनस का वन अपॉन फोर। तो ये देखो कैंसिल और आउट होते चले जा रहे हैं बिल्कुल, यानी कि यहाँ पर भी सबसे लास्ट वाला बचेगा। तो यहाँ पर लिख क्या सकते हैं ग्यारह इंटू दस, यानी कि सबसे लास्ट में क्या रह रहा है, बड़ा वाला रह रहा है, यानी कि अब बचेगा वन माइनस का वन अपॉन इलेवन, तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह से गया दस बटे ग्यारह, ये हमारा आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर तो ये आ रहा, तो ये कैंसिल आउट हो गया, ठीक है।
अब यहाँ पर इसको हम देख लेते हैं इसी तरीके से, तो एक बटे तीन था, एक बटे तीन को हम क्या एक गुणे तीन लिख सकते हैं प्लस यहाँ पर क्या लिख सकते हैं तीन गुणे का पाँच, फिर प्लस का, फिर लिख सकते हैं पाँच गुणे में सात। तो आपने यहाँ पर एक चीज देखी, क्या देखा कि इनमें डिफरेंस कितने का बन रहा है, दो का बन रहा है। तो इसका डिफरेंस यानी कि यहाँ पर भी गुणे ग्यारह गुणे तेरह आएगा, क्योंकि हमें दो का डिफरेंस चाहिए। अब इनको जब सॉल्व करेंगे तो ये इस तरीके से बनेगा, एक बटे तीन माइनस का एक बटे पाँच, फिर एक बटे पाँच माइनस का एक बटे सात, इस तरीके से बनेगा। यानी कि इन सब में क्या होगा, ये कैंसिल आउट होता जा रहा है, ये देखो, और यहाँ पर क्या बचेगा एक बटे, यानी कि लास्ट वाला कैंसिल आउट होता चला जा रहा, तो सबसे बाद में यही बचेगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज याद रखना कि जब आप इनको सॉल्व कर रहे हो तो ऊपर देखना, जैसे एक बटे एक बटे तीन सॉल्व किया तो तीन में से एक गया, दो बटे तीन बचेगा, तो ये दो एक्स्ट्रा आ रहा है, तो ये यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, एक बटे दो से भाग करना पड़ेगा, ठीक है। तो आंसर आएगा एक बटे दो, वन माइनस का एक बटे तेरह, तेरह में से एक गया तो बारह बटे तेरह, गुणे में कर दो, गुणे एक बटे दो सही है, दो छक्के बारह, छः बटे तेरह आना चाहिए था, लेकिन दिया क्या है सात बटे तेरह। अच्छा छोटे बड़े की पूछ रहा है तब भी कोई दिक्कत नहीं, तब भी आप लोग आसानी से बता सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखने जाते तो दस बटे ग्यारह है, यानी कि हम लिख क्या सकते थे इसको पॉइंट वन लिख सकते थे या तो पॉइंट नाइन लिख लो। यहाँ पर करते तो पॉइंट एट लिख सकते, पॉइंट एट बड़ा होगा पॉइंट नाइन, भाई पॉइंट नाइन बड़ा होगा। अब इसी कंडीशन में छः बटे तेरह आया, यहाँ पर लिखा था छः बटे तेरह और सात बटे तेरह, तो अब यहाँ पर पॉइंट लगाया जीरो बढ़ाया तो तेरह चौकू बावन हो जाएगा, यहाँ पर पॉइंट लगाया जीरो बढ़ाया, तेरह छक अठहत्तर हो जाएगा, ज्यादा तेरह पंजे पैंसठ। तो एक चीज बताओ, बड़ा तो ये वाला हुआ तो ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है। समबाहु त्रिभुज के अंतर्वृत्त की त्रिज्या इतनी है तो समबाहु त्रिभुज का परिमाप कितना होगा। इतना आसान सवाल लेकिन आता है ये, ठीक है। ए बाई रूट थ्री होता है, ये दिया था नाइन रूट थ्री, तो ए बराबर कितना हो जाएगा नौ दूनी अठारह तिया चौवन हो जाएगा, और तीन का गुणा कर दो, थ्री ए बराबर निकाल लेंगे, आंसर आ जाएगा वन सिक्सटी टू, यूनिट डिजिट से काम हो गया। ट्रेन की गति कार की गति से तीस परसेंट अधिक है। ट्रेन की गति कार की गति से, स्पीड की बात कर रहा है, तीस परसेंट अधिक है। दोनों एक ही समय पर बिंदु P से शुरू करते हैं और एक ही समय में बिंदु Q पर पहुंचते हैं। P और Q एक दूसरे से 130 किलोमीटर दूर है। रास्ते में ट्रेन एक स्टेशन पर 30 मिनट के लिए रुकती है, तो ट्रेन की गति क्या है? तो इसके टाइम में कितना डिफरेंस हो जाएगा, सॉरी टाइम का रेशियो कितना हो जाएगा। हमारे हिसाब से टाइम में डिफरेंस इतना है, क्वेश्चन में 30 मिनट का, 30 मिनट को घंटे में चेंज कर लिया। अब हमें किसकी चाल चाहिए, ट्रेन की, तो ट्रेन का एक्चुअल टाइम 10 था, तो यहाँ से कर लेंगे 30 दूनी 60 हो गया, एक बटे दो गुणे में तीन और गुणे में 10, ये ट्रेन का एक्चुअल टाइम, और डिस्टेंस 130 जानी थी तो 10 6 ऊपर चला जाएगा, तो 0 से 0 तेरह छक अठहत्तर आंसर। अगला सवाल, अब इसमें देखो सबसे छोटी भिन्न का योग और सबसे बड़ी का, तो सबसे पहले इसको पकड़ो, ये तो देखो पाँच एकम पाँच हो गया, यहाँ से छोड़ दो, इसको पकड़ लो क्योंकि वो एक बार जा रहा है, इसमें दो बार जा रहा है, यानी कि ये सबसे बड़ी भिन्न हो गई। अब इन दोनों में देख लेंगे, ये सात पंजे पैंतीस हो गया, यहाँ पॉइंट लगाया जीरो तेरह तिया उनतालीस हो गया, यानी कि सबसे छोटी ये हो गई, यानी कि ग्यारह बटे पाँच प्लस का पाँच बटे तेरह हो गया, तो यहाँ से पैंसठ आ गया, ये हो गया one four three favourite number हो गया आपका, ये पच्चीस हो गया, ठीक है। तो पाँच तीन आठ हो गया, चार दो छः, वन सिक्सटी एट और सिक्स फाइव आंसर आ जाएगा। देख लेना सही किया कि नहीं किया, सही किया तो आंसर हमारा ठीक है, बाकी कुछ हुआ हो थोड़ा बहुत सही कर लेना। अब इसको सिंपल सा फार्मूला बना लो, ये देखो दो और ये हो गया, ये दो और ये हो गया, यानी कि ए माइनस का बी, ये ए प्लस का बी। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं सेक ए माइनस का टेन ए का होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर सेक स्क्वायर ए प्लस का टेन स्क्वायर ए माइनस का टू सेक ए और ये हो गया टेन ए माइनस का वन स्क्वायर हो गया। तो यहाँ पर अकेले में हमको सेक ए दिख रहा है, तो यानी कि इसको तो चेंज कर लो, तो ये हो जाएगा वन प्लस का टेन स्क्वायर ए प्लस का टेन स्क्वायर ए माइनस का टू सेक ए और ये हो गया टेन ए, ठीक है, माइनस का वन, ये इससे कैंसिल आउट हो गया। यहाँ से क्या करते हैं, टेन ए ले लेते हैं कॉमन, टेन ए, ये तो टू टेन ए बन जाएगा ना, तो टू कॉमन साथ में ले लिया, तो यहाँ पर बचा क्या, टेन ए माइनस का सेक ए, ये आंसर आ गया, ठीक है। बाकी वैल्यू पुटिंग करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन हाँ ऑप्शन को सही से देख के तब कर सकते हो। 21 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त एक दूसरे को इस प्रकार प्रच्छेद करते हैं कि प्रत्येक दूसरे के केंद्र से होकर गुजरता है। उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई क्या होगी? हमेशा याद रखो, एक दूसरे के केंद्र से कभी भी होकर जाते हैं। उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई हमेशा रूट थ्री इंटू में आर, तो आंसर हो जाएगा इक्कीस रूट थ्री। अगला सवाल, ये देखो सीरीज यहाँ से हमें पकड़नी थी, यानी कि इसको हम दोनों को लेते तो ये माइनस का सिक्स, इन दोनों को लिया तो माइनस का सिक्स, इनको लिया माइनस का सिक्स, इनको लिया तो माइनस का सिक्स। अब ऐसे कितने सिक्स आते? पचास आते, पचास इंटू माइनस का सिक्स, छः पंजे तीस, यानी कि माइनस का तीन सौ आंसर। अगला सवाल, एक कार मरम्मत के बाद 108 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है और मरम्मत करने से पहले इतनी की गति से चलती है। यह मरम्मत के तीन घंटे में एक्स किलोमीटर की दूरी तय करती है। मरम्मत करने से पहले पाँच एक्स किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? तो देखो मरम्मत के बाद 108 की स्पीड से तीन घंटे में ये तो डिस्टेंस उसने कवर कर ली है। अब कह रहा था मरम्मत से पहले पाँच एक्स, यानी कि इस दोनों तरफ पाँच का गुणा कर दो, यानी कि अब डिस्टेंस कितनी कवर करनी, पाँच गुणे एक सौ आठ गुणे में तीन, और चाल कितनी हो गई बहत्तर, क्योंकि मरम्मत से पहले की बात हो रही है। तो बारह ने में एक सौ आठ हो गया, बारह छंग बहत्तर हो गया, तो तीन दूनी छः हो गया, तो नौ पन्ना पैंतालीस बटे दो हो गया, यानी कि यहाँ से बाईस तो आपको दिख गया होगा, तो आंसर हम यहाँ से लगा सकते थे। साढ़े बाईस, एक बटे पाँच, इसको कर लो घंटे से मिनट में चेंज, साठ का गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा अच्छा नीचे में दो था, तीस हो जाएगा, तो बाईस घंटा तीस मिनट आंसर। अगला सवाल, रितिका ने एक्स किलो गेहूं तीस रुपए प्रति किलो की दर से खरीदा और इसमें आठ किलो एक्स रुपए प्रति किलो और शेष इतने किलोग्राम पर बेच दिया। ठीक है, अर्जित कुल लाभ प्रतिशत दस परसेंट है, तो रितिका ने पैंतालीस रुपए प्रति किलोग्राम की कितनी मात्रा में गेहूं बेचा? तो अब समझो एक्स किलो तीस रुपए के हिसाब से, इसमें से आठ किलो उसने एक्स रुपए प्रति किलो, ठीक है, और फिर उसने शेष यानी कि एक्स माइनस का आठ पैंतालीस के हिसाब से बेच दिया। तो कह रहा था अर्जित कुल लाभ दस परसेंट है, यानी कि यहाँ से अगर इन सबको जोड़ दें तो तीस एक्स का एक सौ दस बटे सौ हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। तो पैंतालीस रुपए प्रति किलोग्राम की दर से बेचे गए, इसको हमें सॉल्व करना था। तो सिंपल सी बात है भाई, करते हैं, आठ एक्स हो गया प्लस का, अब यहाँ से काट लो पहले, तो कटना तो है नहीं था, तो गुणा कर लो, पैंतालीस एक्स माइनस का आठ पन्ने चालीस, आठ चौक बत्तीस और चार छत्तीस, और इधर ये जीरो चला जाएगा तो ग्यारह तीन तैतीस एक्स आ जाएगा। ठीक है, तो तीन सौ साठ उधर चला जाएगा, तैतीस इधर ले आएंगे, तो यानी कि बारह एक्स हो गया, बारह आठ बीस एक्स हो जाएगा, बराबर में तीन सौ साठ हो जाएगा। तो एक्स बराबर कितना आ गया, अट्ठारह आ जाएगा। तो क्या पूछा था, पैंतालीस के हिसाब से, यानी कि टोटल हमारे पास गेहूं कितना हो गया, अट्ठारह हो गया एक्स की वैल्यू, उसमें से आठ भेज दिया तो बचा कितना, दस के जी बचा। अगला सवाल, अब ये देखो इसका मान हमको निकालना था, तो देखो यहाँ पर ए क्यूब प्लस का, अगर हम यहाँ से थ्री ए कॉमन ले लें तो बचेगा क्या, ए प्लस का वन बराबर में तिरसठ। तो आपको एक फार्मूला दिख रहा होगा, यानी कि हमें दोनों तरफ अगर वन जोड़ दें तो हमारा काम हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि ये क्या बन गया, ये बन गया ए प्लस वन का होल क्यूब बन गया, बराबर में चौसठ हो गया। तो ए प्लस वन बराबर कितना हो गया, यहाँ पर हो जाएगा चार, चार का क्यूब हो जाएगा, तो ए बराबर कितना हो गया, तीन हो गया। अब इसमें पुट कर दो, तीन तिरका नौ प्लस का तीन दूनी छः, पंद्रह आंसर। अगला सवाल, यदि वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दस परसेंट की प्रतिवर्ष की दर अर्धवार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज की एक्स परसेंट वार्षिक दर के बराबर है तो एक्स का मान क्या होगा? तो देखो सिंपल सी बात है, वो कह रहा है x plus x plus x into x upon hundred बराबर में दिया है दस परसेंट, यानी कि हम यहाँ से लिख सकते हैं, या तो क्या करें, चलो करते हैं टू एक्स प्लस का एक्स स्क्वायर और यहाँ पर हो जाएगा अपॉन में हंड्रेड बराबर में दस हो जाएगा। तो अब क्या करते हैं, ऑप्शन का सहारा ही लेते हैं तभी हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा। यानी कि पाँच रखते हैं तो पाँच दूनी दस हो गया, इधर रखेंगे पचम पच्चीस यानी कि पॉइंट टू फाइव, तो दस दशमलव दो पाँच आ गया। अगर पाँच रखा तो तब भी देखो हमें पहुंचना कहाँ था, दस तक पहुंचना था। तो ये चीज समझ लो, ये तो हो नहीं सकता, ठीक है। अब ये तो देखो जब हमने पांच माना तब यहाँ पर पहुंचे हैं, तो इतना कम थोड़ी ना हुआ, और छह वाला तो ऑटोमेटिक कट गया। तो ऑब्जर्वेशन से इसको कर सकते हैं, बाकी तो बहुत लेंदी हो जाएगा।
अब इसका हमको मान बताना था, तो देखो सिंपल सी बात है, कुछ बन रहा है कुछ भी नहीं बन रहा है, यानी कि ऐसा करो नीचे कर दो भाग टू का स्क्वायर माइनस का वन और ऊपर भी कर दो टू स्क्वायर माइनस वन का गुणा, समझ गए। अब ऐसा कभी भी मिल जाए, ऐसा कभी भी मिल जाए तो सबसे बड़ी पावर का कर दो दो गुना, यानी कि दो सौ छप्पन, और जो भी हो माइनस लगा के बात खत्म करो, वहीं पर सस्ते में निपटा दो, कभी भी हो, क्योंकि ये क्या सीरीज बनती है। अब ये इसका ले उठाते टू का स्क्वायर प्लस का वन, तो टू की पावर टू माइनस का वन, तो टू की पावर फोर माइनस का वन। अब मान लो तुमसे सवाल में जैसे आठ तक पावर में चार तक ही मान लो, अगर ये होता टू स्क्वायर प्लस का वन, टू की पावर फोर प्लस का वन, तो हम डायरेक्ट लिखते क्या टू की पावर आठ प्लस का वन और माइनस का तीन, सॉरी प्लस का तीन आ जाता, नीचे में यहाँ पर माइनस लगाना, क्योंकि क्या किया हमने यहाँ पर टू की पावर फोर, टू की पावर टू प्लस का वन, जब माइनस का लेना है, अपॉन में टू की पावर टू माइनस वन का कर दिया गुणा भाग, तो इसके साथ मिला जाके तो ये तो आपको पता है टू की पावर फोर माइनस का वन बना देगा, फिर टू की पावर फोर प्लस का वन, यानी कि यहाँ पर ये देखो क्या बना देगा, यही चीज बनाएगा। तो हमेशा याद रखो कभी भी ऐसा मिल जाए बस ये देख लेना माइनस है कि नहीं है, माइनस को ढूंढ लो, उसके बाद इसका दो गुना माइनस का वन चिपका दो, बात खत्म। अब यहाँ से देखो आपको ये समझना है सवाल में कि क्या क्या पूछा जा सकता है, यानी कि सेक एक्स प्लस का कोसेक वाई माइनस का टेन एक्स प्लस में कॉट वाई, ठीक है। अब यहाँ से देखो ये आपको मिल सकता है कहीं से, बिल्कुल मिल सकता है। इसमें जब फार्मूला लगाओगे तो सेक स्क्वायर एक्स माइनस का टेन स्क्वायर एक्स, जब बाहर निकलोगे तो sec minus sec x minus tan x की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन अपॉन फाइव हो जाएगी। इसी तरीके से यहाँ से फार्मूला लगा के आप निकाल सकते थे, बस आपको ये पकड़ना था कि पूछा क्या गया है, बस उसके अलावा इसमें ऐसी कुछ भी बात नहीं थी जो आप लोग कर नहीं पाते। तो इनको अब क्या करना है, जोड़ना है, सिंपल सा, प्लस का तीन कर देंगे, पाँच तीन पंद्रह, एक सोलह बटे पाँच हो गया, पाँच तीन पंद्रह हो गया, एक बच गया, पाँच दूनी दस। अगला सवाल, दो अंकों की सभी सम संख्याओं का योग यानी कि दस से लेके 98 तक, तो कितनी संख्याएं हो जाएंगी, अट्ठानवे में से दस घटाया अट्ठासी आया, बटे में दो, क्योंकि डिफरेंस सबके बीच में दो दो खड़ा होगा क्योंकि सम संख्याएं हैं, और फिर यहाँ पर प्लस का वन, यानी कि संख्याएं होंगी हमारी पैंतालीस। अगर इनका एवरेज लिखते तो क्या आ जाता, अट्ठानवे प्लस का दस बटे में दो, ये यानी कि आठ नौ एक दस बटे में दो, दो पंजे दस, दो चौकू आठ, ये आया एवरेज। एवरेज में अब पैंतालीस, इसका भी गुणा करना पड़ेगा क्योंकि एवरेज में नंबर जितने होते हैं उनका गुणा कर दे सम आ जाता है। तो यहाँ से पाँच चौकू बीस हो गया, यहाँ से लगा दो हो गया, पचम पच्चीस, चार चौकू सोलह और पच्चीस इकतालीस और दो तैतालीस की तीन हो जाएगा, हासिल लगा चार हो गया, फिर आगे पहुंचेंगे चार पंजे बीस और चार चौबीस, आंसर। ठीक है, अगला सवाल।
एक निश्चित राशि पर पांच वर्ष और छह वर्ष के लिए आठ परसेंट की वार्षिक दर से साधारण ब्याज का अंतर छब्बीस है, तो राशि क्या होगी? तो सिंपल सी बात है, यहाँ से देखो टाइम में डिफरेंस दो वर्ष का है, एक वर्ष का है। एक वर्ष के लिए आठ परसेंट के हिसाब से डिफरेंस हमारे हिसाब से आठ हो गया, क्वेश्चन में छब्बीस हो गया, तो हंड्रेड बराबर हमको निकालना था, यानी कि छब्बीस सौ बटे में आठ कर दो, आठ दिया चौबीस हो गया, बचा कितना दो, आठ दूनी सोलह, चार बच गया, आठ पन्ने चालीस। अगला सवाल, ये भी आसान है, हमें इस पे पहुंचना था पावर सिक्स पे। अब सिक्स सिक्स पे पहुंचते कैसे, पहले दो पर पहुंचो फिर तीन पर, यानी कि अगर हम यहाँ से लिखते एन स्क्वायर प्लस का वन अपॉन एन स्क्वायर तो क्या आ जाता, रूट थ्री का होल स्क्वायर माइनस का दो, यानी कि क्या बन जाता, वन बन जाता। अब क्यूब करेंगे तब हम पहुंचेंगे किस पर, सिक्स पर, यानी कि एन स्क्वायर प्लस का वन अपॉन एन स्क्वायर, इसका क्यूब के हमें पहुंचना है। तो पहुंचने के लिए वन की पावर थ्री माइनस का थ्री इंटू वन करना पड़ेगा, यानी कि वन माइनस का तीन यहाँ पर कितना आ जाएगा, माइनस का दो। अब इसमें पुट कर दो, माइनस का दो प्लस का ग्यारह, आंसर आ गया कितना, नाइन। अगला सवाल, ये देखो ये बढ़िया सवाल है, इसको अगर याद करना चाहते हो ना आप नोट करके बढ़िया से याद भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो वन माइनस का साइन ए का होल स्क्वायर प्लस का कॉस स्क्वायर ए और बटे में हो गया क्या, वन माइनस का साइन ए और ये हो गया कॉस ए, ठीक है। अब इसका जब फार्मूला खोला तो वन प्लस का साइन स्क्वायर ए माइनस का हो जाएगा टू साइन ए और प्लस में हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, अपॉन में क्या हो गया वन माइनस का साइन ए और ब्रैकेट क्लोज, ये हो गया कॉस, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये दोनों चीजें क्या दे देंगे वन, यानी कि ये वन और ये वन मिलाकर टू हो गया, टू हमने ले लिया कॉमन तो बच गया वन माइनस का साइन ए और अपॉन में क्या हो जाएगा वन माइनस का साइन ए इंटू में कॉस ए, तो ये कैंसिल आउट हो गया, तो आंसर क्या आ गया टू सेक। अगला सवाल, त्रिभुज के तीन भुजाओं के गुणनफल का वर्ग इतना इकाई है और इसके परिवृत्त का क्षेत्रफल इतना है, तो दिए गए त्रिभुज का क्षेत्रफल बताइए। देखो परिवृत्त का क्षेत्रफल दिया गया है, यानी कि अगर हम ये देखें कि आर बराबर होता क्या है, A B C upon four delta होता है, बिल्कुल होता है, जिसमें डेल्टा क्या होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है। कह रहा था तीनों भुजाओं के गुणनफल यानी कि A into B into C गुणनफल का वर्ग एक हजार चौबीस दिया, यानी कि ए बी सी कितना हो गया, बत्तीस हो गया, कोई दोहराए वाली बात तो नहीं है। अब और परिवृत्त का एरिया दिया गया था, यानी कि पाई आर स्क्वायर बराबर सोलह पाई दिया गया था, यानी कि आर बराबर कितना हो गया यहाँ पर चार हो गया। अब सपोर्ट कर दो, इसमें क्या निकालना हमें, त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो चार, ए बी सी का मान बत्तीस बटे में चार, त्रिभुज का क्षेत्रफल चार अट्ठे बत्तीस हो गया और इधर चला जाएगा चार दूनी आठ आंसर। अगला सवाल, अब यहाँ पर देखो वही चीज हमने बताई थी और यहाँ पर आपको आ भी गई। पहले तो यहाँ पर स्क्वायर कर लेना, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखो पावर में सबसे बड़ी सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा, ये यानी कि यहाँ पर हम लिख सकते हैं सोलह यानी कि बत्तीस माइनस का वन अपॉन के की पावर बत्तीस। लेकिन अब ऑप्शन देखो इसमें तो नहीं है ना, इसमें मिला आपको, इसमें भी मिल गया, इसमें भी मिल गया, लेकिन अब ये सोचो कि कमी कहाँ रह गई भाई। इसके लिए हमें सिंगल पावर चाहिए ना, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, यानी कि ऊपर नीचे हमें गुणा करना पड़ेगा k plus one upon k into में k plus one upon k, बस इतना करना होता था तो आंसर आपका आ जाता, नीचे k plus one upon k हो जाता। समझ गए होगे बात को, ये ध्यान रखना। यहाँ पर फार्मूला चल रहा है आपका कौन सा, a square minus b square वाले, और गुणा होते चले जाएंगे, ऐसे ही पावर बढ़ती चली जाएगी। ये देखो ये नंबर तुमको दिया गया था फोर टू फाइव बी, ठीक है, छत्तीस के डिविजिबिलिटी यानी कि नौ गुणे चार। तो चार के लिए सबसे पहले एक बार चेक करते हैं लास्ट के दो नंबर यानी कि पांच और बी। तो चार से हमने किया चार एकम चार, अब बचा कितना एक, यानी कि अब यहाँ पर देखो दो आ जाए तो चला जाएगा, यानी कि बी बराबर हम दो रख सकते हैं, बिल्कुल रख सकते हैं। और बी बराबर क्या रख सकते हैं, छह भी रख सकते हैं, क्योंकि चार तीन बारह, चार चौकू सोलह, इसके अलावा आप कुछ नहीं रख सकते। अब यहाँ पर देखो जैसे ही हमने यहाँ पर दो रखा, जोड़ते हैं सात चार ग्यारह दो तेरह पाँच अठारह दो बीस, बीस सात सत्ताईस, ए बराबर सात रखना पड़ेगा, यानी कि सात माइनस का दो पाँच आंसर। अगला सवाल, आठ सौ चालीस में एक और स्वयं संख्या को छोड़कर कुल कितने गुणनखंड है? बिल्कुल सिंपल सवाल है। यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, बारह सत्ते चौरासी, यानी कि बारह गुणे सात गुणे पांच गुणे दो लिख सकते हैं। इसको क्या लिख सकते थे, चार तिया बारह, यानी कि दो दूनी चार और तिया बारह, गुणे में सात गुणे में पांच गुणे में दो, तो दो की पावर तीन हो गई, तीन की पावर एक हो गई, और सात की पावर एक, पांच की पावर एक। गुणनखंड करते हैं तो तीन और एक चार, इंटू में एक एक दो, पावर का क्या करते हैं एक एक जोड़ देते हैं ना, सात और एक एक दो हो गया, पांच और एक सॉरी एक और एक दो हो गया, तो चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस। अब इसमें से दो हटा दो क्योंकि उसने कहा उन दोनों को छोड़कर, तो आंसर आ जाएगा हमारा तीस। अगला सवाल, एक त्रिभुज एम एन ओ में एक्स ए, एक्स बी और एक्स सी क्रमशः एम एन, ओ एन और ओ एम भुजाओं पर लंब समद्विभाजक हैं जो एक दूसरे को एक्स पर प्रतिच्छेद करते हैं। यदि एन एम ओ पचपन डिग्री है तो एन एक्स ओ का मान क्या होगा? तो सबसे पहले तो एक त्रिभुज बना लो M N O, M N और ये हो गया ओ। एक्स ए, ए कहाँ पर हो जाएगा, इस पर हो जाएगा एम एन पर, और ओ एन पर हो जाएगा बी, ओ एन पर बी। फिर उसके बाद बचा ये सी हो गया, यानी कि एक्स ये रहा होगा, X A X B X C हो गया। लंब समद्विभाजक है, ठीक है, जो एक दूसरे को एक्स पर प्रच्छेद करते हैं। एन एम ओ पचपन डिग्री है, तो N X O, N X O यानी कि इसका मान हमें निकाल। ये तो बहुत आसान सवाल है, मैं तो समझा बहुत कठिन होगा। अब एक बात समझो, लंब समद्विभाजक से हमेशा क्या बनता है, हमेशा आपका एक परिवृत्त बनता है। क्योंकि आप क्या करते हैं, जैसे मान लो ये त्रिभुज है, ये सेंटर से इस पे डालते हैं, ये 90, ये 90, इधर 90 और ये इस तरीके से बनाओ, ये सारे क्या बन जाते हैं, आपकी जीवाएं बन जाती हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से रूल लग रहा है। तो ये वाला निकालना था तो ये क्या हो जाएगा, परिधि पर बने कोण का दोगुना होता है, तो 110 डिग्री। अगला सवाल, एक पतलून का अंकित मूल्य लागत मूल्य का 4 गुना है। ठीक है, मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस का 4 गुना है। 64% लाभ अर्जित करने के लिए बट्टा परसेंटेज कितना होना चाहिए, तो इसे 100 कर लो, इसे 400 कर लो। अब 64% उसे प्रॉफिट चाहिए तो 164 की चीज खरीदनी पड़ेगी, बेचनी पड़ेगी, तभी तो 64 प्रॉफिट होगा। अब इन दोनों में हम यही बना लेंगे, यानी कि 400 164 का रेशियो बना लो, 4 एकम 4 हो गया, 4 चौकू 16 हो गया, 4 एकम 4। तो यहाँ से देखो हमें कितनी छूट देनी पड़ रही, 59% की। अगला सवाल, यदि एक सेब की कीमत 30% कम कर दी जाती है तो ग्राहक 140 रुपए में 5 और सेब खरीद सकता है। सेब की घटी कीमत ज्ञात कीजिए। देखो 30% की कमी पर 5 सेब, हम कह रहे हैं 100% घट जाता, वो फ्री में लेके आता तो कितने सेब ला सकता था, तो पाँच बटे तीस गुणे में सौ इतने ला सकता था। तो घटी हुई कीमत चाहिए तो इतने अब प्रेजेंट टाइम का है तो इतने का ही हम 140 में भाग कर देते हैं, हमें रेट पता लग जाएगा। ठीक है, सिंपल सा था। ये जीरो चले गए, चौदह तिया बयालीस बटे पाँच हो गया, पाँच अट्ठे चालीस, दो बच गया, भाग तो जाएगा नहीं, फिर पॉइंट लगाएंगे, पांचों को बीस, आंसर हो गया। ठीक है, अब एक चीज और याद रखना, अगर वो पूछ दे कि पुरानी कीमत क्या थी, तब हम क्या करेंगे, तब हम इसको देखो सॉल्व करेंगे, यानी कि पचास बटे तीन माइनस का पाँच करेंगे, जो भी आएगा फिर 140 में उससे भाग कर देंगे। अगला सवाल, 60 कुर्सियों को इतने रुपए में खरीदा जाता है तो 20% का लाभ अर्जित करने के लिए कितनी कुर्सियों को इतने रुपए में बेचा जाना चाहिए। अब यहाँ से देखो 60 कुर्सियों को इतने रुपए में खरीदा जाता तो एक कुर्सी को कितने में खरीदा गया, इतने रुपए में खरीदा गया, बिल्कुल एक कुर्सी का रूल लगा गया। अब 120% का लाभ अर्जित करना, तो 120 का लाभ अर्जित करना, 120 लगा दिया। अब कह रहा था चौबीस पाँच सौ साठ में कितनी कुर्सी बेचनी चाहिए, तो चौबीस पाँच सौ साठ का ऊपर नीचे गुणा कर दो, ये सभी में लगता है ऐसा ही। ठीक है, हमें एक चीज अब ये ध्यान रखना है कि ऊपर जो हमने इसमें लिखा था, इसमें ये क्या लिखी थी हमने, रुपए लिखे थे, नीचे क्या लिखी थी, कुर्सी लिखी थी। हमें निकालना क्या सवाल में, कुर्सी निकालनी है, यानी कि हमें क्या करना है, चौबीस सौ, चौबीस पाँच सौ साठ में निकालनी, तो इसको बिल्कुल भी हमें टच नहीं करना है। ठीक है, ये बहुत गुस्सैल आदमी है, T O you C H होता है। ठीक है, तो ये कह रहा है डोंट टच मी, उसके अलावा जितना भी है ना सबको सॉल्व कर दो। तो ये इससे चला गया पूरा पूरा, साठ दूनी एक सौ बीस हो गया, दो पंजे दस हो गया, यानी कि चौबीस पाँच सौ साठ में पचास कुर्सियां बेचनी होंगी।
एक वस्तु पर 10 परसेंट की छूट देने के बाद भी 10 परसेंट का लाभ होता है। जब कोई छूट नहीं दी जाती है तो लाभ परसेंटेज बताइए। तो देखो मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस, हमेशा 10 परसेंट का लाभ होता है, लाभ वाला किसके नीचे आ जाएगा, प्रॉफिट के नीचे, सॉरी मार्क प्राइस के नीचे आ जाएगा, और छूट वाला कहाँ पहुंच जाएगा, हमेशा कॉस्ट प्राइस के नीचे, यानी कि नब्बे। अब छूट नहीं दी जाती तो कितने का प्रॉफिट होता, दो रुपए का, किस पर, नौ पर गुणा कर दो, नौ दूनी अठारह, यानी कि बाईस दशमलव बाईस बाईस परसेंट, यानी कि टू टू। रिवर राफ्टिंग के लिए अंकित मनाली गया था, वह स्थिर जल में 12 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तैरता है। उसी दूरी को तय करने में उसे नदी के विपरीत दिशा में नाव चलाने में जितना समय लगता है उससे दोगुना समय लगता है। नदी के प्रवाह की दर ज्ञात कीजिए। तो मान लो अब कोई भी डिस्टेंस एक रही होगी, ठीक है। अब वो क्या कर रहा था, विपरीत नाव चलाता है, तो यहाँ पर 12 माइनस का एक्स हो गया, और फिर एक बार क्या कर रहा होगा, एक साथ चला रहा होगा। लेकिन वो सवाल में क्या कह रहा था, कह रहा था विपरीत दिशा में नाव चलाने में जितना समय लगता है उससे दोगुना समय लगता है। तो समझ लो यानी कि जो ये यहाँ पर समय लग रहा है इसका दोगुना लग रहा है। कहने का मतलब हो गया 12 प्लस का एक्स अपॉन में 12 माइनस का एक्स बराबर दो बटे एक, यानी कि 12 बटे एक्स बराबर दो और एक तीन, दो में से एक गया एक, यानी कि एक्स बराबर छः। ठीक है, यहाँ पर हमने लगा दिया कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। अगला सवाल, अब यहाँ पर माइनस तीन दिया था, सबसे पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। क्या पूछा गया था, प्लस के स्क्वायर प्लस का वन अपॉन के स्क्वायर हो गया। ठीक है, तो अब क्यूब वाले पे जाना तो माइनस तीन की पावर तीन और इधर हो जाएगा माइनस का माइनस का थ्री इंटू में थ्री। स्क्वायर पे जाना तो तीन त्रिका नौ और माइन तीन त्रिका नौ माइनस का है ना, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इधर आके माइनस का दो, तो तीन त्रिका नौ तीन सत्ताईस, इधर कर देंगे तीन त्रिका नौ और नौ में से दो गया सात हो गया, तो नौ सात सोलह हो गया, माइनस का सत्ताईस प्लस का सोलह, यानी कि आंसर आ जाएगा हमारा ग्यारह, वो भी माइनस का। ठीक है, तो इसके ऑप्शन थोड़े हो सकता है गलत दिए हो, बाकी आप लोग भी चेक कर लेना एक बार। समान त्रिज्या वाले दो वृत्त एक दूसरे को इस प्रकार प्रच्छेद करते हैं, प्रत्येक दूसरे के केंद्र से होकर जाता है। उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई इतनी सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास क्या होगा। देखो उभयनिष्ठ हमने बताया था एक दूसरे के केंद्र से जाते हैं, उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई रूट थ्री आर, इसकी मान दिया गया था इतना, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, आठ रूट तीन हो जाएगा। तो हमें क्या चाहिए था, दो गुना, क्योंकि हमसे व्यास पूछा था, तो सोलह रूट थ्री आंसर। अगला सवाल, चावल की कीमत में बीस परसेंट की वृद्धि के कारण उपभोक्ता अपने उपभोग में पांच परसेंट की कमी करता है, तो कुल व्यय में प्रतिशत परिवर्तन बताइए। सिंपल सी बात है, एक दूसरे के ऊपर कभी भी डिपेंडेंट हो तो आपको हमेशा प्रोडक्ट होता है, तो हमेशा नॉर्मल फार्मूला लगाना है, कौन सा, plus minus A plus minus B plus minus A B upon hundred.
ठीक है, तो 20 परसेंट की वृद्धि यानी कि प्लस का 5 परसेंट कमी माइनस का, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा 20 गुणे पाँच बटे सौ, तो 20 पंजे सौ एक हो गया, तो 20 से 5 गया 15 माइनस का 1 यानी कि 14 परसेंट का कमी होगी। ठीक है, सॉरी प्लस आया मतलब परिवर्तन आएगा, यानी कि हमारे हिसाब से वृद्धि बोल सकते हो, वही परिवर्तन होता है। एक बस स्टैंड से प्रत्येक 50 मिनट के बाद एक ही दिशा में एक बस चलती है। मोहित विपरीत दिशा में 50 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रहा है। यदि मोहित प्रत्येक बस से 10 मिनट में मिलता है तो बस की गति क्या होगी? ये अब ये देखो, ये सवाल मैंने अपने चैनल पर भी पोस्ट किया हुआ था। ठीक है, काफ़ी लोगों ने अच्छे अच्छे आंसर दिए, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, इस सवाल को आप कहीं नोट कर लो स्टार मार्क करके, और आप इसको हमेशा के लिए रट जाओ। ठीक है, अब 50 मिनट के बाद तो 50 मिनट ये हो गया और 10 मिनट ये लास्ट वाला, इसमें हमें निकालनी क्या बस की गति, तो वो हो गई x। ठीक है, समझ गए कि नहीं समझ गए। बराबर में क्या हो गया, अब यहाँ पर देखना ये सारे मिनट में थे, मिनट को चेंज कर लिया घंटे में। अब एक्चुअल में 10 मिनट बाद और गुणे में कर देते हैं 50, इसको घंटे में चेंज कर लिया। ठीक है, तो ये 60 से 60 कैंसिल आउट हो गया। मैं डायरेक्ट बोल रहा हूँ, मैं इसमें कोई बाबा ही नहीं चाह रहा हूँ, आप इसको रट लो। ठीक है, तो चार एकम चार हो गया, एक बचा चार दूनी आठ, चार पंजे बीस। अगला सवाल, अब ये देखो, ये भी बढ़िया सवाल है। देखो मुझे याद हो सकते हो तो आपको भी याद हो सकते हैं, बस इतनी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अगर प्रैक्टिस कम है तो भैया कोई बात ही नहीं, ना मुझसे याद होंगे ना तुमसे याद होंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देखो सिंपल सा, अगर आप वैल्यू पुटिंग करना चाहते हो तो वो तो एक ऑप्शन रहता ही है, हम आपको बेसिक से ही बताते हैं। तो ये हो जाएगा कॉस ए प्लस का साइन ए अपॉन में हो जाएगा कॉस ए इंटू में कोसेक प्लस में क्या हो जाएगा, फिर देखो यहाँ पर कॉस अपॉन साइन, तो साइन ए प्लस का कॉस ए अपॉन में हो जाएगा सेक ए और फिर इंटू में हो जाएगा सेक ए के साथ क्या आ जाएगा भाई साइन ए। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखो इन दोनों को अगर चेंज करके लिखे, कॉस कोसेक को वन अपॉन साइन यानी कि ये कॉट बना देगा, यहाँ पर बना जाएगा टेन बन जाएगा। समझ रहे हो ना बात को, यानी कि अगर हम एलसीएम लेते हैं तो ऊपर से कॉस ए प्लस का साइन ए हमने ले लिया क्या बाहर। ठीक है, तो यहाँ पर बन गया टेन ए प्लस का कॉट ए अपॉन में क्या हो जाएगा टेन ए कॉट ए हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। ठीक है, इस बात से तो सहमत हैं आप लोग। फिर अब यहाँ पर एक चीज देखो, ये हुआ कॉस ए प्लस का साइन ए, इसको ओपन करेंगे तो ये साइन स्क्वायर ए प्लस का कॉस स्क्वायर ए अपॉन में हो जाएगा साइन ए कॉस ए। ठीक है, अब इंटू में भी करेंगे तो sine upon cos A, sine A upon cos A और फिर इंटू में कॉस ए अपॉन साइन। तो ये तो दोनों कैंसिल आउट हो गए इससे, ये क्या दे देगा, ये हमको वन दे देगा। क्या दे दे देगा वन। तो हमारे पास बचा क्या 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 है भाई, वो भी तो लिखना पड़ेगा, लिख लेते हैं भाई चलो। तो यहाँ पर बचा है कॉस ए प्लस का साइन ए अपॉन में हो गया हमारे पास साइन ए कॉस ए। अब इंडिविजुअल डिवाइड कर लेते तो कॉस से कॉस कट जाएगा, साइन ऊपर जाएगा तो क्या दे देगा, कोसेक ए दे देगा। इसमें साइन से साइन कॉस ऊपर जाएगा तो सेक ए दे देगा। आंसर आ गया। अगला सवाल, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर आपसे पूछा गया था, ठीक है। यहाँ पर स्क्वायर आप अपनी तरफ से लगा लीजिएगा। अब क्या करना है आपको, होल स्क्वायर करके दोनों को घटाना था। तो देखो इसका होल स्क्वायर करके यानी कि ए स्क्वायर करेंगे माइनस का बी स्क्वायर करेंगे, यानी कि होल स्क्वायर करके डायरेक्ट लिख रहे हैं तो ए स्क्वायर आ जाएगा, इसमें भी ए स्क्वायर आएगा। तो यहाँ पर ए स्क्वायर हमने ले लिया कॉमन, तो कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस का कॉट स्क्वायर थीटा हो जाएगा। समझ गए बात को। इसी तरीके से यहाँ से प्लस का बी स्क्वायर हम ले लेंगे कॉमन, तो ये क्या बन जाएगा, कॉट स्क्वायर थीटा माइनस का बन जाएगा कोसेक स्क्वायर थीटा। समझ गए। अब जो बचा हुआ है वो बचा क्या है, प्लस, प्लस में देखना two A B cosec theta और इंटू में कॉट थीटा माइनस का हो जाएगा, क्योंकि हम डिफरेंस कर रहे हैं तो इधर वाले देखो सारे हमने माइनस कर दिए और इधर वाले भी हो जाएंगे, तो टू यहाँ पर हो जाएगा ए बी कोसेक थीटा और इधर हो जाएगा कॉट थीटा, ठीक है। तो ये इससे कैंसिल आउट हो गया, ये आपको बंद दे देगा। यहाँ पर आप जाएंगे तो ये माइनस कॉमन लेना पड़ेगा, माइनस बाहर आ जाएगा तो ये माइनस और ये प्लस बना देगा और ये आगे आ जाएगा, ये माइनस का, तो ये भी बंद दे देगा। तो ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर बराबर में क्या आ गया, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। अगला सवाल, सी और डी की आय का अनुपात इतना है, उनके व्यय का योग इतना है, तो सी की बचत डी के व्यय के बराबर है, तो इनकी बचत का योग क्या होगा। तो देखो ये भी अच्छा सवाल है, नोट कर लेना, देखने में छोटा है लेकिन हाँ अच्छा सवाल है। सी की बचत, सी की बचत अगर x मान लें तो डी का व्यय अगर y मान लें तो बराबर हो गया, यानी कि अगर हम दोनों की, यानी कि सी की आय कितनी है, तीन दी थी और चार दी थी, यानी कि थ्री ए और फोर ए दी थी, ठीक है। ये सी की हो गई, ये डी की हो गई, ठीक है। अब यहाँ से एक चीज देखना, दोनों का व्यय का दिया हुआ था, ए यानी कि सी की आय इतनी है, इसमें से अगर हम बचत हटा दें और क्या किया था, इसकी दी थी हमको व्यय किसका, डी का, डी का हमने बाई माना था, बराबर क्या हो जाएगा, बारह हजार हो जाएगा। लेकिन आपको ये भी पता है x बराबर क्या होगा, बाई दिया है भाई, ये तो सेटिस्फाइड करने के लिए, तो थ्री ए माइनस का वाई प्लस का वाई बराबर में बारह हजार हो गया, ठीक है। ये इससे कैंसिल आउट हो गया, यानी कि ए बराबर कितना आ गया, चार हजार आ गया, ठीक है। तो सी के लिए अगर हम निकालेंगे तो बारह हजार हो गया, डी के लिए हम निकालेंगे तो चार चौको सोलह हजार हो गया, ठीक है। हमसे क्या पूछा था, उनकी बचत का योग क्या होगा, यानी कि सिंपल सी बात है, उनकी आय कितनी हो गई, उनकी आय हो गई अट्ठाईस हजार रुपया, ठीक है। बारह हजार अगर इसमें से हम हटा दें तो जीरो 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 आठ में से दो गया छः दो, सोलह हजार रुपया आंसर। अगला सवाल, त्रिभुज एक्स वाई जेड में बिंदु पी क्यू आर भुजाओं एक्स वाई वाई जेड और एक्स जेड क्रमशः इतने पचास डिग्री और ये दिया था। चलो ठीक है, बनाते हैं, देखते हैं क्या पढ़ना उसको।
ये हो गया आपका एक्स वाई, ये हो गया जेड। पी क्यू आर भुजाओं एक्स वाई वाई जेड, ये हो गया R, Y Y X Z, ये 50 डिग्री हो गया। अब यहाँ पर जो बोलना करते हैं एक्स आर, एक्स आर कहाँ पर है, ये है, ठीक है, कि बराबर है पी आर के, यानी कि पी आर को मिलाना पड़ेगा। फिर कह रहा था जेड आर, जेड आर ये बराबर हो गया किसके, इसके क्यू आर के, ठीक है। R Q Z, R Q Z ये दे दिया था 80 डिग्री। हमसे पूछा था पी आर क्यू का मान क्या होगा, यानी कि पी आर क्यू, यानी कि ये एंगल हमको निकालना था। तो काफी आसान सवाल हो गया, ये 50 हो गया, ठीक है, ये यहाँ से 80 है तो ये भी 80 हो गया। ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, 20 डिग्री हो जाएगा। ये वाला एंगल 80 डिग्री हो जाएगा, पूरे पे बनेगा 180, ठीक है। तो 8 और यानी कि 100 प्लस का x बराबर 180, तो x बराबर कितना आ जाएगा, 80 डिग्री। अगला सवाल, दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं इतनी और इतनी है, ए और डी बड़े वृत्त पर बिंदु हैं, बी और सी छोटे वृत्त पर बिंदु है। यदि ए बी सी डी एक सीधी रेखा है तो बी सी बराबर इतना है, तो ए डी की लंबाई क्या होगी। इस टाइप का सवाल एक पीछे आ चुका है, ठीक है। ये बन गए दो संकेंद्रीय वृत्त। ए बी सी डी एक सीधी रेखा है तो ए बी सी डी एक सीधी रेखा बना लो, ए बी सी और ये डी। तो अब यहाँ पर 34 दी गई थी रेडियस छोटे वाले की 34, और बड़े वाले की रेडियस दी गई थी 50, और हमसे बी सी का मान है 32। तो अब यहाँ पर इस पे परपेंडिकुलर डालेंगे तो ये 16 हो जाएगा। तो यहाँ से देखना 16 34 और ये हो जाएगा कितना, 16 हो गया, दो अट्ठे सोलह, ये सत्रह, आठ पंद्रह सत्रह, यानी कि ये 30 हो जाएगा। यानी कि ये वाली भुजा पाइथागोरस से कितनी आ गई, 30 आ गई। अब हमें निकालना क्या है वो हम देख लेते हैं। हमें एडी की लंबाई चाहिए, यानी कि हमें ये निकालना पड़ेगा यहाँ तक, यानी कि इसकी निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 50 का स्क्वायर माइनस 30 का स्क्वायर, तो 50 और 30 80 हो गया, 50 से 30 गया 20 हो गया, 8 दूनी 16, यानी कि 1600 हो जाएगा। 1600 का मतलब 40 बार आ गया। अब इतना 40 है तो ये यहाँ तक 40 है तो ये भी 40 होगा, तो आंसर कितना हो गया 80। अगला सवाल, जीवा ओपी द्वारा एक वृत्त की परिधि पर बनाया गया कोण 90 डिग्री है होता है, तो वृत्त का व्यास इतना है तो जीवा ओपी की लंबाई कितनी होगी, सेम होगी। भाई आपको पता है सर्किल में अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता, तो जीवा हमारी किसका काम कर रही होगी, व्यास का काम कर रही होगी, तो बात खत्म। अगला सवाल, 501 और 701 के बीच ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो 10 से विभाज्य हैं लेकिन 3 से विभाज्य नहीं है।
तो देखो पहले तो इसमें दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो 701 तक हम निकाल लें कितनी 10 से विभाज्य हैं, उसमें से 501 तक कितनी विभाज्य हैं, ये 1 से लेके 701 तक है और ये 1 से लेके 501 तक है। तो इसमें 10 से हम डिवाइड करेंगे, 10 सत्ते 70 हो गया, यानी कि इसमें 70 संख्याएं ऐसी होंगी जो 10 से डिवाइड होंगी। ठीक है, इसके अलावा तो भाग जा नहीं सकता है। अब इसमें देखते हैं तो 10 पंजे 50, यानी कि 70 से 50 घटा देंगे तो 20 संख्याएं ये ऐसी हैं जो 501 से लेके 701 के बीच में। अब संख्याएं 3 से विभाज्य में नहीं चाहिए, यानी कि हमें 30 से चेक करना पड़ेगा, 10 इंटू तीस, क्योंकि ये कॉमन रही होंगी संख्याएं। तो 701 में हम चेक करते हैं 30 से, तो यहाँ से हम भाग करते हैं तो 30 दूनी 60 हो जाएगा। तो 60 करने के बाद बचा कितना, 10 और 3 तरका 9, यानी कि 3 बार यहाँ पर चला जाएगा। फिर 501 तक देखते हैं 30 का, तो 30 एकम 30 बचा कितना है, 20 बचा है। तो यहाँ पर 16 तीन अड़तालीस, यानी कि 6 बार और चला जाए, क्योंकि 7 तीन इक्कीस ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम देख लेते हैं 23 माइनस का 16, यानी कि 7 संख्याएं ऐसी आ गई जो हमारी क्या है, जो हमारी 30 से डिवाइड है। तो 20 में ये 7 संख्याएं इंक्लूड होगी, तो इन दोनों का डिफरेंस कर देंगे तो 13 आंसर। अगला सवाल, चलो आपके ये 100 सवाल हो गए हैं, यहीं तक रखते हैं और लगभग 80 सवाल के आसपास और होंगे। ठीक है, इनको कर लो, अच्छे सवाल हैं और ये मेंस में भी काम में आएंगे। चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।